गाइस इस मूवी के पार्ट के अंदर तुम लोग देखने वाले हो कैसे FRANKLIN AVENGERS और Goku Naruto Serbian dancing lady और उसके चेलों को रोकते हैं लॉस सैंटोस को तबाह करने से।
आ जाओ serbian dancing lady और उसके चेलो, तुम लोगों का अगर हम दोनों ने भूत ना भर दिया ना तो हमारा नाम भी नरूटो और गोकू नहीं।
नरूटो और गोकू हम सब आ गए, तुम तो गए अब।
अरे ये क्या, serbian dancing lady के चेले और वो खुद भी आ गए। devil boss तू बचेगा नहीं मेरे हाथ से।
अरे बचेगा तू मेरे हाथ से नहीं।
तुम लोगों का भूत भरने का टाइम आ चुका है। लेकिन एक मिनट, गोकू ने इन सबको एक साथ मारा। बहुत बढ़िया, गोकू तो पहले से भी ज्यादा पावरफुल हो चुका है। serbian dancing lady तू बचेगी नहीं मेरे हाथ से।
अरे अरे ये क्या कर रहा है गोकू, कहाँ ले गया मुझे?
अरे कोई ये क्या, गोकू तो बहुत दूर रह गया serbian dancing lady को मारते मारते और devil boss को ही मारा। गोकू तो बहुत ज्यादा पावरफुल हो चुका है पहले से। एक मिनट के अंदर serbian dancing lady उसके चेलों का भूत भर दिया। इस गोकू की स्पीड देखो कितनी ज्यादा पावर में मार रहा है। एक मिनट के अंदर serbian dancing lady उसके चेलों का भूत भर दिया। देखो मेरे को तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे serbian dancing lady के चेलों को गोकू अकेला ही पेल रहा है, लेकिन मैं भी उसकी मदद कर रहा हूँ। गोकू लगता है बहुत ज्यादा गुस्से में आज।
serbian dancing lady के चलो मैं भी तुम्हारा भूत भरता हूँ, रुक जाओ। गोकू क्या मारेगा तुम्हें, मैं भी मारूंगा।
अरे ये क्या, गोकू तो बहुत ज्यादा स्पीड में serbian dancing lady उसके चेलों को मार रहा है।
नरूटो मेरी इनसे पुरानी दुश्मनी है, इनको तो मैं अकेले पेलूंगा।
ठीक है ठीक है, मारो गोकू इनको, मैंने कुछ नहीं कह रहा, मारो इनका भूत भर दो।
अरे ये क्या, तुमने पत्थर मारकर निकल यहाँ से।
अरे कोई और यहाँ पे तुम गोकू को देखो कितनी ज्यादा बुरी तरीके से मार रहा है serbian dancing lady और उसके चेलों को। एक मिनट के अंदर serbian dancing lady और उसके चेलों का खेल खत्म कर दिया यहाँ पे गोकू ने। लेकिन एक मिनट, यहाँ पे गोकू लड़ रहा है किससे? ड्रैगन मास्टर गोकू को छोड़, तेरी बहस क्या करूँ, तेरे को तो सबसे पहले पेलता हूँ मैं, निकल यहाँ से। गोकू मारो इसको, मारो इसको।
हाँ हाँ मारता इसका तो फिर भर दूंगा।
अरे और कोई यहाँ पे देखो तुम गोकू कितनी ज्यादा दूर लेके जा चुका है serbian dancing lady के चेले को, ड्रैगन मास्टर को। और यहाँ पे गोकू चक्री अटैक कर रहा है उस पर।
नरूटो मेरी मदद करो, इसने मुझे फंसा लिया।
लो ठीक है, मदद कर दी, मारो इसको serbian dancing lady के चेले को गोकू।
शुक्रिया तुम्हारा नरूटो। ड्रैगन मास्टर तू गया।
अरे गाइस ये क्या, गोकू ने क्या अटैक करा है serbian dancing lady के चेले पे, एक मिनट के अंदर उसको ढेर कर दिया।
गोकू मुझे लगता है कि तुमने अकेले ही serbian dancing lady के सारे चेलों को मार दिया। अरे लगता तो यही है मुझे नरूटो, अब लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि ये दोबारा जिंदा हो सकते हैं।
हाँ बात तो तुम सही कह रहे हो गोकू, ये भी हो सकता है। गोकू ये तो मानना पड़ेगा कि तुम्हारी पावर्स पहले से बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं।
हाँ ये चीज़ तो है, लेकिन एक मिनट नरूटो बच के serbian dancing lady यहाँ पर आ गई, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं serbian dancing lady. अबे तो क्या नहीं छोड़ेगा, छोड़ूंगी तो मैं तुझे नहीं।
गाइस गोकू इतनी स्पीड में गया कि मेरे को दिखाई नहीं दिया। अरे serbian dancing lady तू आ गई। अरे ये क्या, गोकू तो लगता है serbian dancing lady को मारते मारते दूर रह गया। अरे लगता है serbian dancing lady गई, आज गोकू से छोड़ेगा नहीं। आज तो गोकू बहुत ज्यादा गुस्से में है।
नरूटो गोकू तो गया और अब बारी है तेरी।
serbian dancing lady तूने गोकू के साथ क्या करा?
कुछ नहीं, उसके ऊपर पहुंचा दिया।
तूने उसको ऊपर नहीं पहुंचाया, तेरे में इतनी पावर्स नहीं है, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। तूने क्या करा serbian dancing lady, चुपचाप बता दे।
कुछ नहीं नारुतो, मैंने उसको अपनी मैजिकल पावर्स का यूज करके ऊपर पहुंचा दिया और अब बारी है तेरी।
तुमने उसके साथ क्या करा? मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, चुपचाप बता दे सच।
अरे अरे क्या हो रहा है नारुतो, पागल है क्या, मार कैसे रहा है?
मैं तुझे जान से मार दूंगा आज serbian dancing lady, सच बता दे।
नारुतो मैंने गोकू को मार दिया, तू बता क्या कर लेगा?
अब मैं बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। तेरी इतनी हिम्मत कि तूने मेरे दोस्त को मारा, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं।
अरे नारुतो नहीं, ऐसे कुछ कि मारो नहीं मैं कहीं।
serbian dancing lady अभी तो मुंह पे गुस्से मारे, अब देख कहाँ कहाँ मारता हूँ।
अरे अरे क्या कर रहा है नारुतो, लात गुस्से पता नहीं कहाँ कहाँ मार रहा है, मेरी तो हड्डी पसली एक हो जाएगी आज।
आज तेरी हड्डी पसली एक नहीं बल्कि तोड़ दूंगा, तेरी पसली तेरे गुर्दों में घुसेड़ दूंगा, इतना मारूंगा तुझे आज serbian dancing lady. तूने मेरे दोस्त गोकू को मार के बहुत बड़ी गलती कर दी।
अरे नारुतो तेरे पास इतनी पावर्स कहाँ से आई?
मेरी पावर्स की बात मत कर, आज मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। serbian dancing lady, तूने मेरे दोस्त को मारा, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं।
अरे ये serbian dancing lady अचानक से कहाँ चली गई? नारुतो पीछे देखो।
अरे ये पीछे कौन है? अरे ये क्या, serbian डांस लेडी तो अभी तक मरी नहीं।
नारुतो अगर तुझ जैसे 10 भी आ जाए ना तो तब भी मुझे नहीं मार सकते। ओहो serbian dancing lady अभी थोड़ी देर पहले तो मेरे हाथों से मरते मरते बची थी और बात इतनी बड़ी बड़ी कर रही है। नारुतो मुझसे दुश्मनी लेके तूने बहुत बड़ी गलती कर दी, तू तो मरेगा।
अरे ये क्या, ये serbian डांस लेडी अचानक से कहाँ चले गए? मुझे धमकी देके लगता है मुझसे डर के भाग गई।
नारुतो पीछे देखो, तुम्हारी मौत आई है।
अरे ये कौन धमकी दे रहा है? मुझे लगता है मर रहा है इसको। अरे ये क्या, serbian डांस लेडी के सारे चेले मेरे सामने।
नारुतो अब हम तीनों मिलके तुझे बहुत ज्यादा बुरी तरीके से पेलेंगे, तू तो मरेगा आज हमारे हाथों से।
तो तुम तीनों को लगता है कि तुम तीनों मिलके मुझे मार दोगे, लेकिन ये तुम्हारी बहुत बड़ी भूल है। तुम शायद भूल गए कि serbian dancing lady को मैंने बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से मारा था, तो तुम किस खेत की मूली हो?
नारुतो शायद तुम भूल गए कि serbian dancing lady अकेले थी और हम तीनों मिलकर तुम्हें आगे से पीछे से दाएं बाएं से हर तरफ से मारेंगे, तुम्हें पता नहीं चलेगा कि कौन मारा है। तुम्हारा बचना तो मुश्किल है आज हमारे हाथों से। नारुतो तुम तो मरोगे।
अगर ऐसी बात है तो अब मुझे अपनी उस छुपी हुई पावर को यूज़ करना पड़ेगा जिसको मैंने सालों से छुपा रखा था कुछ इसी तरीके के वक्त के लिए। और ये मैंने यूज़ करा पावर चक्रा जूस। तो मेरी पावर बढ़ती जा रही है, बहुत बढ़िया। आखिरकार मेरा जूस तो पूरा हो चुका है और अब देखो मैं क्या करता हूँ।
अरे नारुतो आखिर तू करने क्या वाला है? तू कितनी पावर बढ़ा ले अपनी, लेकिन तू हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
वो तो पता लग जाएगा अभी serbian dancing lady के चेलो। अभी देखो मैं क्या करता हूँ, तुमने सोचा भी नहीं होगा वो होने वाला है अब।
अरे आखिर नारुतो तू करने क्या वाला है बताएगा?
serbian dancing lady के चेलो बस देखते रहो अब मैं क्या करता हूँ। अब मैं यूज करने वाला हूँ अपना छुपा हुआ जूस जो कि है केस बुनसिन जूस।
अरे अरे ये क्या, इतने सारे नारुतो कहाँ से आ गए? इनको कैसे हराएंगे हम?
क्यों serbian dancing lady के चेलो हवा निकल गई अब। चलो मेरे चेलो इनका भूत भर दो अब।
अरे अरे क्या करवा रहा है नारुतो अपने चेलों से? अरे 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 शिट, अरे
मार दिया तीनों को एक ही बारी में।
क्यों serbian dancing lady के चलो पता लगा मुझसे भिड़ने का नतीजा। जब serbian dancing lady कुछ न कर पाई मेरा तो तुम क्या कर लोगे?
नरूटो अभी बताते हैं कि क्या कर लेंगे हम तेरा और तेरे चेलों का।
अरे ये क्या, ये serbian dancing lady के चेले अभी मरे नहीं हैं। मुझे लगता है हम पे अचानक से हमला करेंगे, तो तुम लोग सावधान रहो।
ठीक है बॉस, हम लोग सावधान रहेंगे।
आ गया मैं नरूटो, तू मरेगा।
आजा डार्क लॉर्ड, हम सब मिलकर तेरा भूत भर देंगे।
डार्क लॉर्ड निकल यहाँ से, मेरे चेलो आ जाओ, इसका भूत भरते हैं सब मिलके।
हाँ हाँ बॉस आ रहे हैं।
निकल यहाँ से डार्क लॉर्ड, निकल यहाँ से।
तेरे सारे चेले को मार दिया मैंने, अब क्या करेगा?
गाइस तुम वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरे चेले वापस आ जाएंगे। बहुत बड़े गाइस, लगता है तुम लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया, लेकिन अब भी मेरे पूरे चेले वापस नहीं आए। तुम यार फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। आजा आजा डार्क लॉर्ड, निकल यहाँ से, आया मजा।
अरे अरे बड़ी भरके लगी है, मैं गया।
गाइस शायद हमने serbian dancing lady के चेले डार्क लॉर्ड को मार दिया है, क्योंकि वो यहाँ पर नहीं आ रहा।
अरे इतनी आसानी से नहीं मार पाएगा तू मुझे नरूटो, तू मरेगा। नरूटो तेरे चेले तो गए और अब तू
मरेगा। मरूंगा मैं नहीं डार्क लॉर्ड, तू मरेगा। निकल यहाँ से, क्या ही गुस्से मारा इसका मैंने। गाइस तुम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मेरे चेले वापस आ जाए। और यहाँ पर मैं इस डार्क लॉर्ड को पहला, इधर डार्क लॉर्ड निकल यहाँ से।
अरे इतनी भर के मारा है, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं नरूटो,
निकल यहाँ से, मुझे नहीं छोड़ेगा। फाइनली गाइस यार लगता है तुम लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया, मेरे चेले वापस आ चुके हैं। गाइस तुम जितना वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करोगे उतने मेरे चेले आते रहेंगे। और ये डार्क लॉर्ड तो गया।
अरे अरे इतनी भर के मार रहे हो तुम सब लोग मिलके। नरूटो हिम्मत है तो अकेले लड़ना।
डार्क लॉर्ड तुझे तो हम सब लोग मिलके मारेंगे। आ जाओ आ जाओ डार्क लॉर्ड, इधर आ जाओ, निकल यहाँ से डार्क लॉर्ड, आया मजा। आ जाओ मेरे चलो, इसका भूत भर दो। ठीक है बॉस, इसका भूत भरते हैं। मारो मेरे चलो, इसको मारो, दबा के मारो।
अरे अरे इतने सारे लोग एक साथ मार रहे हो, हिम्मत है तो अकेले लड़ना नरूटो।
अरे तेरे को तो ऐसे ही पेलेंगे हम सब लोग मिलके। आ जाओ मेरे चलो, उस पर स्पेशल अटैक करते हैं। निकल यहाँ से, सबसे पहले इसको लिटाता हूँ। आ जाओ मेरे को अपनी पावर दो। चलो और ये गया, बहुत बढ़िया, ये डार्क लॉर्ड तो गया।
नरूटो तूने ये अच्छा नहीं करा।
मतलब तो अभी जिंदा रुक, तेरे पे एक और अटैक करता हूँ। चल निकल यहाँ से।
अरे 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 नहीं नहीं नरूटो गया।
गाइस फाइनली हमने इस डार्क लॉर्ड को तो मार दिया। अब बारी है ड्रैगन मास्टर और devil boss की। आ जाओ तुम दोनों भी, तुम दोनों का ही भूत भर दूंगा मैं।
नरूटो हम आ गए, तेरा तो भूत भर देंगे अब हम लोग मिलके।
अरे गाइस ये क्या, serbian dancing lady के और चेले आ गए। आ जाओ आ जाओ, तुम लोगों का भूत भर दूंगा। ड्रैगन मास्टर निकल यहाँ से।
अरे अरे भर भर के कैसे मार रहा है।
और ये क्या, ये devil boss कहाँ से आ गया? दोनों को भूत भरूंगा मैं, इधर आओ। अरे अरे मैं फिसल गया, ये क्या हुआ था अभी एकदम से मेरे साथ?
आ जाओ आ जाओ serbian dancing lady के चेले, अपने मैंने पावर बढ़ा लिया, मैं तुम्हारा भूत भरूं। निकल यहाँ से।
नरूटो के बच्चे तेरी भैंस क्या इधर आ, तेरे तो मैं भूत भरता हूँ।
तू क्या मेरा भूत भरेगा? निकल यहाँ से।
बस बहुत हुआ, अब तेरे को उछाल के पहलूंगा
मैं। अबे तू क्या उछाल के पहलेगा? निकल यहाँ से। अरे अरे ये क्या हो रहा है मेरे साथ?
नरूटो हम तेरे पे अपनी मैजिकल पावर्स यूज कर रहे हैं, तू तो मेंढक बन गया।
तुम्हारी मैजिकल पावर्स मुझ पे ज्यादा असर नहीं कर पाएंगी, मैं तुम्हारा भूत भर दूंगा। मुझे मेंढक बनाओगे तुम? हाँ
डार्क लॉर्ड के बच्चे मेरे पत्थर मारेगा क्यों? आया मजा, मुंह सूझ गया ना तेरा। नरूटो छोड़ दे devil boss
को, रुक तेरे को ही पेलता हूँ। आया मजा।
नरूटो के बच्चे ले गुस्सा का? अरे तुझे गुस्से से कुछ हुआ क्यों नहीं?
मुझे होगा भी नहीं, तुम कितना ही मार लो अब मुझे कुछ नहीं होगा, क्योंकि मेरी पावर सब बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि मेरे देखने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। गाइस तुम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते रहो, मेरी पावर्स बढ़ती रहेंगी।
बस बहुत हुआ नरूटो, अब हम तुझे चूहा बना देंगे अपनी मैजिकल पावर्स का यूज करके।
serbian dancing lady के चलो, जब तक मेरे देखने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते। बस बहुत हुआ, तुम लोगों का भूत बनाने का टाइम हो चुका है। तुम्हारे तो मुंह मुंह पे लात मारूंगा मैं।
अरे अरे कैसे भर भर के मारा तेरा, तो हम दोनों मिलके भूत भर देंगे।
ये तुम्हारी गलत फहमी कि तुम दोनों मिलकर मेरा भूत भरोगे। पत्थर मारेगा मेरे, इधर आ तेरी भैंस निकल यहाँ से।
नरूटो के बच्चे ले पटकी खा,
पटकी मारेगा मेरे, निकल यहाँ से। ड्रैगन मास्टर इधर, devil boss तू भी निकल यहाँ से।
अरे यार इतनी भर भर के कैसे मार रहा है तू?
अब देख ले चक्री खा। ड्रैगन मास्टर चक्री खा के मजा आया, ले गुस्से भी, निकल यहाँ से, निकल यहाँ से।
अरे तू मेरे मारेगा devil boss, निकल यहाँ से। आखिर ये नरूटो हम दोनों को एक साथ कैसे मार रहा है? अरे नरूटो बड़ी तेज मारा है गुस्सा।
अभी तो देख कहाँ कहाँ मारूंगा, गुस्से के तेरे लात भी मारूंगा। devil boss तू भी आ गया यहाँ से, निकल यहाँ से, और ये निकल यहाँ से।
अरे ड्रैगन मास्टर पीछे से आता रुक, तेरी भैंस की आंख। ड्रैगन मास्टर निकल यहाँ से। नरूटो आज हम दोनों तुझे छोड़ेंगे नहीं नुबड़े।
मारो मारो कितना मार सकते हो, तुम्हारे मारने से मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मैं तुम्हारा भूत भर दूंगा।
अरे मुंह पर गुस्सा मारे तूने।
मुंह पे क्या, मैं तुम्हारे हर जगह गुस्से मारूंगा, बल्कि लात तक मारूंगा। आ जाओ तुम्हारा भूत भर दूंगा। सबसे पहले अपनी पावर बढ़ा दूं। अरे बीच में मेरी पावर रोकता है, रुक तेरी भैंस का। ड्रैगन मास्टर निकल यहाँ से। ये दो ही गुस्सों में गया ना।
devil boss तू भी आ गया, रुक तेरी भैंस का, चल निकल यहाँ से। और ये निकल यहाँ से, और ये खड़ा हो खड़ा हो, निकल यहाँ से। नरूटो devil boss को छोड़ दे। अरे अरे मेरे गुस्से के मारे। नरूटो तेरी भैंस क्या, तेरे को तो पटके दूंगा।
अबे तू क्या पटके देगा, निकल यहाँ से। एक मिनट, ये पत्थर किसने मारा? ड्रैगन मास्टर मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, आ रहा हूँ, रुक जा। कहाँ गया तू ड्रैगन मास्टर?
ले आ गया नरूटो मैं, तू तो गया।
अच्छा तो मारो serbian dancing lady के, चलो जितना दम है तुम्हें सब लगा के मारो, लेकिन तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मारो मारो। अरे ये क्या पत्थर भी मार रहे हो, लेकिन तुम्हारे पत्थर से मुझे कुछ होगा नहीं।
तू बचेगा नहीं मेरे हाथ से, आज हम तुझे छोड़ेंगे नहीं। अरे मैं तुझे छोड़ूंगा, निकल यहाँ से। रुक जा तेरी भैंस क्या नरूटो, निकल यहाँ से, निकल यहाँ से, निकल यहाँ से। अरे तुझे कुछ होता क्यों नहीं है?
मुझे तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन अब तुम्हें बहुत कुछ होने वाला है। मारो मेरे चेलो, serbian dancing lady के चेलों को मारो बहुत बुरी तरीके से।
अरे अरे इन लोगों ने तो भूत भर दिया मेरा।
क्यों क्या हुआ serbian dancing lady के चेलो? अरे ये क्या ड्रैगन मास्टर तू अभी तक नहीं मारा, मेरे चेले तेरा भूत भर देंगे। मारो मेरे चेलो, इसको मारो। अरे ये क्या तूने मेरे चेलों को मार दिया? ड्रैगन मास्टर लगता है जैसे devil boss को मारा है मेरे चेलों ने। मेरे को तेरे को खुद मारना पड़ेगा। नहीं पटकी दे दी मुझे।
नरूटो मैं दोबारा आऊंगा, तू बचेगा नहीं आज। नरूटो हम तीनों आ रहे हैं तुझे मारने के लिए, वो भी एक साथ, तू तो बचेगा नहीं।
वो तो देखेंगे कि आज कौन बचेगा कौन नहीं। तुम तीनों को आज अगर मैंने एक साथ ना मारा तो मेरा नाम भी नरूटो नहीं। आ जाओ तुम्हारी भैंस की आंख। मारो serbian dancing lady के चेले, मुझे मारो, जितना दम है तुम्हें सारा दम लगा के मुझे मारो।
अच्छा तो फिर नरूटो तेरे को तो हम अभी पेल देंगे। रुक तेरी भैंस की आंख, निकल यहाँ से। रुक रुक तेरी भैंस की आंख, निकल यहाँ से। अबे नरूटो के बच्चे तुझे कुछ होता क्यों नहीं, तू तो हिलता तक नहीं है। एक साथ मारेंगे तो निकल यहाँ से, निकल यहाँ से, निकल।
बस बहुत हुआ, तुम लोगों को पेलने का टाइम आ चुका है। आ जाओ तुम्हारी भैंस की आंख, devil boss तू निकल यहाँ से।
पीछे से मारेगा मेरे ड्रैगन मास्टर। रुक, सबसे पहले इस डार्क लॉर्ड को पेलता फिर तुझे पेलूंगा, निकल यहाँ से। और devil boss तू भी निकल, और डार्क लॉर्ड तू भी निकल। नरूटो ले पत्थर का पत्थर मारेगा, निकल यहाँ से। अरे नरूटो मुंह पे गुस्से मारे। अब नरूटो के बच्चे रुक, तेरे को तो पटकी देनी पड़ेगी, निकल यहाँ से। अरे ये क्या, तू खड़ा कैसे हो गया, निकल यहाँ से, मेरे को मारेगा। तेरे को शायद पता नहीं कि मेरा नाम नरूटो है। रुक जा डार्क लॉर्ड, तेरे को पेलता हूँ, तूने मेरे को पटकी देने की कोशिश करी। ड्रैगन मास्टर निकल यहाँ से, और devil boss तेरी भैंस का पत्थर मारेगा मेरे, निकल यहाँ से। नरूटो तेरे पास इतनी पावर्स कहाँ से आ रही हैं?
मेरे देखने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, पावर्स कैसे नहीं आएंगी तुम्हारी भैंस की आंख।
devil boss निकल यहाँ से। एक मिनट, एक कहाँ गए? एक सबसे पहले तो मैं इस डार्क लॉर्ड को पेलता हूँ। डार्क लॉर्ड तो गया, ये क्या पत्थर मारा मेरे, रुक तेरी भैंस की आंख। ड्रैगन मास्टर पत्थर मारेगा मेरे। नरूटो छोड़ दे मुझे।
हाँ हाँ छोड़ूंगा, लेकिन पहले गुस्से तो कर।
अरे अरे बड़ी भर के मारे गुस्से। नरूटो ऊपर देख
ले ऊपर यार, निकल यहाँ से। क्या हवा हवा में मारा है मैंने इस डार्क लॉर्ड को। एक मिनट, ये एक मिनट, हवा में मार रहे हो मेरे को, एक बार नीचे उतरने दो, तुम्हारा भूत ना भर दिया। अरे शिट, हवा में मार रहे हो, एक बार नीचे उतरने दो बस, तुम्हारा भूत भर दूंगा। मेरे को गुस्सा आ रहा है, तुमने मेरे को हवा में मारा। रुक तेरी भैंस के, निकल यहाँ से, मेरे को पटकी दोगे? रुक जाओ रुक जाओ, तुम्हारी भैंस की आंख। आओ खुले में आओ, थोड़ा इधर को आओ, आ जाओ आ जाओ, एक एक करके पहलूंगा तुम। निकल यहाँ से डार्क लॉर्ड, और ड्रैगन मास्टर तू भी निकल यहाँ से। आ जा devil boss, तू कहाँ है, तू भी आ जाना। आ रहा हूँ आ रहा हूँ, निकल यहाँ से, निकल यहाँ से, और ये निकल यहाँ से।
मेरे को मार,
आ जाओ आ जाओ serbian dancing lady के चलो खुले में आ जाओ, तुम्हारा भूत भरता हूँ।
हाँ हाँ आ रहे नरूटो, तेरे को तो हम ही मारेंगे खुले में,
वो तो पता लग जाएगा कौन किसको मारेगा खुले में और कौन किसको नहीं।
हाँ नरूटो मुझे गुस्सा आ रहा है।
ओहो डार्क लॉर्ड को गुस्सा आ गया,
तेरे को तो पटके दूंगा नरूटो, निकल यहाँ से।
डार्क लॉर्ड तेरी पटकों से मुझे कुछ नहीं होगा।
रुक जा, दोबारा पटके दूंगा, निकल यहाँ से नरूटो। अरे ये क्या नरूटो, तुझे कुछ होता क्यों नहीं, आखिर तो है क्या चीज? मैं बहुत ज्यादा पावरफुल हूँ, तुम्हें शायद पता नहीं है, क्योंकि मेरे देखने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, और मेरे पास और ज्यादा पावर साथी आ रही है। तुम तीनों को मैं अकेला मारा हूँ क्योंकि मेरे देखने वाला मेरे साथ दे रहे हैं, वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। आ जाए नरूटो, हिम्मत है तो मेरे से लड़ाई लड़।
आ रहा हूँ डार्क लॉर्ड, सबसे पहले तुझे पहले निकल यहाँ से। हिम्मत की बात करता तेरी भैंस की,
निकल यहाँ से। सबसे पहले डार्क लॉर्ड तेरा भूत भरूंगा। रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा devil boss, तेरे को ही पेलूंगा। एक बार खुले में आओ तुम। हाँ आ जाओ, इधर आ जाओ। क्या हुआ devil boss, मेरे को मारेगा, निकल यहाँ से। अरे बड़ी भर भर के मार रहा है, अरे अरे गुस्से मारे इतने भर के,
अरे मेरे भी मार दिए।
नरूटो तेरे तो भूत भर देंगे हम।
वो तो पता लग जाए कौन किसका भूत भरेगा कौन किसका नहीं। जैसे उस ड्रैगन मास्टर को मारा तुम्हें ही पेलूंगा मैं।
अरे आखिर ये नरूटो किस मिट्टी का बना है, इसने तो हमारा भूत भर दिया, इस पे इतनी पावर्स कैसे आई? निकल यहाँ से नरूटो के बच्चे,
तू निकल यहाँ से, निकल यहाँ से, मेरे को मारेगा, निकल यहाँ से, तू भी निकल डार्क लॉर्ड, निकल यहाँ से। क्या ही गुस्से मारे इसके। devil boss ले चक्री का, बच गया मेरी चक्री से। रुक तेरे को तो चक्री मारूंगा, इधर आ devil boss ले चक्री का।
अरे अरे मैं क्या चक्री बड़ी भर के लगी है।
क्या हुआ devil boss, तू दोबारा से आ गया? रुक तेरे को तो दोबारा चक्री मारूंगा,
निकल यहाँ से। अरे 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 चक्री बड़ी भर के लग रही है चक्री, अरे चक्री के बिना लड़ना,
तेरे को तो चक्री से ही मारूंगा मैं। devil boss आजा आजा। ओहो इसको गाइस मैंने लगातार 3 बार चक्री मारी और ये सबसे ज्यादा पावरफुल चक्री, सबसे बड़ी चक्री। तू तो गया devil boss.
अरे अरे नहीं, ये कैसा अटैक था? नहीं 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 नहीं, अरे नहीं, बड़ा खतरनाक अटैक कर रहा है। ले पत्थर का पहले,
बस बहुत हुआ, तुझे खत्म करने का टाइम आ चुका है devil boss. ले आखिरी चक्री निकल यहाँ से। अब अरे दोबारा उठ गया, रुक रुक, दोबारा चक्री का, इसको तो आज मैं चक्रियों से मारूं। ले चक्री का।
अरे कैसा चक्री मारा, लड़ना मेरे से।
तू लड़ेगा तब भी पिटेगा और चक्री से ही पिटेगा, लेकिन आज तो मैं तुझे चक्रियों से मारूंगा। ले चक्री का।
नरूटो मेरे चक्री मारेगा तेरी भैंसिया, निकल यहाँ से।
devil boss निकल यहाँ से। लगता है तुझ पे अब मेरे को अपनी ब्लू वाली चक्री का यूज करना पड़ेगा और तू तो गया, अब तेरा उठना मुश्किल नहीं नामुमकिन है devil boss.
क्या हुआ devil boss, उठना? लगता है devil boss मर गया, बहुत ज्यादा बढ़िया। नरूटो हम तुझे मारे बिना नहीं मरेंगे।
अरे ये क्या, serbian dancing lady के चेले वो भी तीनों के तीनों दोबारा वापस आ गए, मतलब इनमें से अभी तक कोई नहीं मरा। मुझे लगता है मेरे को इनके खिलाफ अपनी सबसे ज़्यादा पावरफुल फॉर्म को यूज़ करना पड़ेगा, जब भी मैं इनको हरा सकता हूँ। ये serbian dancing lady के चेले मेरे पर अटैक कर रहे हैं, लेकिन इनके अटैकों का मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा। लेकिन अगर मुझे इन्हें जान से मारना है और shinchan जब आयरन मैन और KRATOS को जिंदा करना है तो मुझे अपनी फाइनल फॉर्म को यूज़ करना पड़ेगा, मतलब अपनी सबसे ज़्यादा पावरफुल फॉर्म को यूज़ करना पड़ेगा। serbian dancing lady के चेलो, आज लगता है तुम्हारी मौत तुम्हें खुद यहाँ पर लेकर आ गई है। मैं चाहता नहीं था उस फॉर्म को यूज़ करना, लेकिन मुझे अब उस फॉर्म का यूज़ करना पड़ेगा। सो गाइस तुम यार फटाफट वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मैं अपनी उस फॉर्म को एक्टिवेट कर सकूं। फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते रहो, मैं अपनी फॉर्म को एक्टिवेट कर रहा हूं। करते रहो गाइस, करते रहो। तुम जैसे जैसे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करोगे मेरी फॉर्म एक्टिवेट होती रहेगी। और फाइनली मेरी फॉर्म एक्टिवेट हो चुकी है। लेकिन एक मिनट, लगता है तुम लोगों ने, पूरे लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, बहुत थोड़े से लोगों ने करा था, इसलिए मेरी फॉर्म बहुत देर तक एक्टिवेट नहीं रही। मेरे को लगता है तुम लोगों को फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। मेरी फॉर्म एक्टिवेट हो रही है, बहुत बढ़िया, एक्टिवेट हो गई, एक्टिवेट हो गई। लगता है गाइस यार तुम लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। अब इन लोगों का क्या होगा इन्हें खुद नहीं पता। इन लोगों को मैं इतनी ज्यादा बुरी तरीके से मारूंगा इन्होंने सोचा भी नहीं होगा। serbian dancing lady के चलो अब तुम मौत के लिए तरसोगे।
अरे अरे कैसे मारा है आखिर तू, अरे तेरे पास इतनी पावर्स कैसे गए आखिर तू, ये क्या बन गया नरूटो? अरे अरे कैसे मारा है, तो मेरे को बहुत ज्यादा पावरफुल लग रहा है। और शिट, इसको हम हिला भी नहीं पा रहे अब।
serbian dancing lady के चलो तुम्हारा भूत भर दूंगा मैं, तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी मुझसे लड़के। serbian dancing lady के चलो मैं हूँ फोर्टेल नरूटो और मैं तुम्हारा भूत भर दूंगा। तुम शायद जानते नहीं हो मेरी असली पावर, मेरे पास इतनी पावर है कि तुम सोच भी नहीं सकते। तुम्हारा तो आज मैं भूत भर दूंगा, तुम्हारा खेल खत्म हो जाएगा आज पक्का।
अरे इतनी भर भर के मार रहा है, इसके पास बहुत ज्यादा पावर है। शिट शिट, मैं खड़ा तक नहीं हो पा रहा।
serbian dancing lady के चेलो मैं तुम लोगों को छोड़ूंगा नहीं। मेरे पास इतनी पावर्स आ चुकी है कि मैं serbian dancing lady और तुम लोगों को एक साथ मार सकता हूँ। अरे ये क्या गाइस, मेरी पावर दोबारा से डीएक्टिवेट हो चुकी है। तुम लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो, मैं दोबारा से अपग्रेड कर रहा हूँ। गाइस अगर मुझे अपने आप को दोबारा अपग्रेड करना है तो तुम्हें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, जब भी जाके मैं serbian dancing lady के चेलों को हरा सकता हूँ। और जिसने कर दिया है वो कमेंट में जाकर लिख दो नरूटो ओपी। फटाफट करो गाइस, मैं अपने आप को एक्टिवेट करने की कोशिश करूँ लेकिन हो नहीं पा रहा। गाइस यार फटाफट करो वरना ये आज मेरे को मार देंगे। मेरे को कुछ भी करके अपने आप को अपग्रेड करना पड़ेगा। serbian dancing lady के चेलो बस मुझे अपने आप को अपग्रेड करने दो। नहीं गाइस नहीं, बहुत बढ़िया। serbian dancing lady का चेला सिर्फ एक बचा है तो मेरे को अपने आप को अपग्रेड करने की कोशिश नहीं करनी पड़ेगी।
क्योंकि अब serbian dancing lady का सिर्फ एक चेला बचा है, इसको तो मैं अपनी नॉर्मल फॉर्म से हरा सकता हूँ।
अरे तू मेरे को नहीं हरा सकता।
वो तो पता लग जाएगा ड्रैगन मास्टर, तू तो मरेगा आज। देख अब मैं तेरे को कैसे पेलता हूँ। वो दोनों तो मर गए और आज तू मरेगा।
अरे अरे तो दोबारा अपग्रेड कर रहा है। नहीं नहीं नहीं, अपग्रेड मत करियो।
ओ गाइस यार मैं अभी अपने आप को अपग्रेड करने ही वाला था, लेकिन बस थोड़े से सब्सक्राइबर्स और लाइक कम रह गए।
लगता है तुम लोगों ने थोड़े से और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करा।
नहीं गाइस यार लगता है मैं अपने आप को अपग्रेड नहीं कर पाऊंगा आज, मेरे पे टाइम नहीं है। मेरे को फटाफट serbian dancing lady के चेले को हराना होगा और बस ये आखिरी चेला बचा है, इसको और मारना होगा। एंड बहुत बढ़िया गाइस, मैंने serbian dancing lady के सारे चेलों को मार दिया आखिरकार। अब मैं शिनचैन, चॉप, आयरन मैन और KRATOS को जिंदा कर पाऊंगा।
गाइस पिछले एपिसोड में गोकू और नरूटो की फाइट स्टार्ट हो जाती है serbian dancing lady और उसके तीनों चेलों से, जिसमें गोकू और नरूटो serbian dancing lady के चेलों को बहुत ज्यादा बुरी तरीके से मारते हैं। अब इससे पहले कि गोकू और नरूटो serbian dancing lady के चेलों को जान से मारते, वहां पे एकदम से serbian dancing lady उन पे अटैक कर देती है और गोकू को इतना मारती है कि गोकू उठ नहीं पाता। और उसके बाद गाइस नरूटो को आता है बहुत ज्यादा गुस्सा और फिर नरूटो serbian dancing lady को बहुत ज्यादा बुरी तरीके से मारता है, बल्कि इतनी ज्यादा बुरी तरीके से मारता है कि serbian dancing lady वहां से डर के भाग जाती है। लेकिन गाइस serbian dancing lady के चेले अभी मरे नहीं होते और फिर देखते ही देखते serbian dancing lady के चेले अचानक से नरूटो पे अटैक कर देते हैं और उसके बाद नरूटो serbian dancing lady के चेलों को बहुत ज्यादा बुरी तरीके से मारता है और एंड में तो नरूटो अपने आप को बहुत ज्यादा अपग्रेड कर लेता है और serbian dancing lady के चेलों को आखिरकार एंड में वो जान से मार ही देता है। अब गाइस यहाँ से आगे देखो इस एपिसोड में
आखिरकार मैंने serbian dancing lady के तीनों चेलों को मार ही दिया, लेकिन इनको मारते मारते मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। अब फटाफट franklin को कॉल करता हूँ ताकि वो इन तीनों की डेड बॉडी को टोनी के पास लेके जाए। हेलो franklin, मैंने serbian dancing lady के सारे चेलों को मार दिया, तो फटाफट ट्रक लेकर आ।
बहुत बढ़िया नरूटो, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी, लेकिन ट्रक क्यों मंगवा रहे हो तुम?
franklin फोन पे नहीं बता सकता, पहले ट्रक लेकर आ फिर बताऊंगा।
अच्छा ठीक है नरूटो, लेकर आ रहा हूँ मैं ट्रक। फाइनली गाइस यार मैं ट्रक लेकर आ चुका हूँ उस लोकेशन पे जहां पर मुझे नरूटो ने बोला था आने को। एंड नरूटो कहाँ है यहाँ पर? अच्छा ये रहा नरूटो। चलो गाइस यार फटाफट अपने ट्रक के अंदर से निकलते हैं। गाइस यार नरूटो तो मेरी सोच से भी ज्यादा पावरफुल निकला, इसने अकेले serbian dancing lady के तीनों चेलों को मार दिया। लो नरूटो मैं आ गया ट्रक लेकर, लेकिन अब तुम मुझे ये बताओ कि आखिर तुमने ट्रक मंगाया क्यों है?
ताकि franklin तुम इन तीनों की डेड बॉडी को इस ट्रक के अंदर लोड करके टोनी के पास लेके जाओ।
टोनी के पास लेके जाऊं पर क्यों?
franklin अभी कुछ समझाने का टाइम नहीं है, बस तुम इन तीनों की डेड बॉडी को टोनी के पास लेके जाओ जल्दी से।
अच्छा तो ठीक है नरूटो, मैं इनके डेड बॉडी को टोनी के पास लेके जा रहा हूँ। अरे एक मिनट, नरूटो कहाँ चला गया? लगता है अपने आप को रिकवर करने के लिए गया होगा क्योंकि इसके काफी ज्यादा चोट लग गई है serbian dancing lady के चेलों से लड़ते लड़ते। चलो गाइस यार हम भी फटाफट serbian dancing lady के तीनों चेलों को ट्रक के अंदर लोड करते हैं और उसके बाद निकलते हैं टोनी की तरफ। Let's go. सबसे पहले मैं इस devil boss को उठाता हूँ। एंड गाइस यार ये devil boss तो बहुत ज्यादा भारी है। चलो अब जो भी है भाई मेरे को इसको लेके जाना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर और कोई ऑप्शन नहीं है।
Few moments later.
बड़ी मेहनत के बाद गाइस फाइनली मैंने serbian dancing lady के तीनों चेलों को ट्रक के अंदर लोड कर दिया है। एंड अब हम लोग फाइनली जा रहे हैं टोनी के पास। और ऊपर से भाई इस ट्रक की स्पीड देखो इतनी ज़्यादा कम है भाई, मेरे को लगता है रात हो जाएगी टोनी के पास जाते आते अगर ये इतनी स्पीड में चला।
अबे ओ franklin जल्दी ट्रक रोक। अबे सुनाई नहीं आई क्या तुझे? ट्रक रोक और नीचे उतर।
एक तो गाइस यार वैसे मेरा मूड खराब हो रहा है और ऊपर से भाई पता नहीं कोई मेरे को ट्रक रोक के नीचे उतरने को कह रहा है। सबसे पहले नीचे उतरता हूँ। कौन है भाई? अबे अबे ये कौन आ गया एकदम से? अबे कितनी स्पीड में है, अबे कितना डरावना लग रहा है, आखिर है कौन तू?
franklin मैं हूँ serbian dancing lady का चेला हेल बॉस, और आज मैं तुझे मार के अपने तीनों भाइयों को लेके चला जाऊंगा serbian dancing lady के पास।
अच्छा तो हेल बॉस तुझे serbian dancing lady ने भेजा है इनकी डेड बॉडी को लेके जाने के लिए और मुझे मारने के लिए, लेकिन इतनी आराम से मैं तुझे इनकी डेड बॉडी को लेके जाने नहीं दूंगा।
franklin तो चाहे कुछ भी कर ले लेकिन तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
हेल बॉस मैं मर जाऊंगा लेकिन तुझे इनकी डेड बॉडी को लेके जाने नहीं दूंगा।
अच्छा तो तुझे लगता है कि तू मुझे रोक लेगा? मार।
अच्छा तो निकल यहाँ से, रुक जा, निकल यहाँ से। अरे इसको कुछ होता क्यों नहीं है? मैं इसके भर भर के घूसे मारा हूँ, हिल तक नहीं रहा।
franklin तुम तो मुझे मारने की बात कर लेते लेकिन यहाँ तो तुम मुझे हिला तक नहीं पा रहे। बस बहुत हुआ, तू अब मारेगा franklin, वो भी तड़प तड़प के। निकल यहाँ से।
अरे भाई बड़ी भर के घूसा मारा है बे, ने तो खूनम खान कर दिया। निकल यहाँ से, तू मरता क्यों नहीं है?
निकल यहाँ से, मेरे को मारेगा।
अबे कितनी भर भर के कोको में लात मारा, लेकिन मैं भी हार नहीं मारूंगा, या तो मरूंगा या तुझे मारूंगा। ओ भाई क्या मारा इसने मुंह पे।
franklin अभी तो शुरुआत है, ले लात का।
अबे भाई सीने में लात मारी है, छोड़ूंगा नहीं मैं तुझे हेल बॉस।
तू क्या मुझे नहीं छोड़ेगा? इधर आ, इधर आ, मेरे को मारेगा, निकल यहाँ से।
ओह शिट बड़ी भर के लगी।
अभी तो और लगेगी।
अबे भाई कितने खतरनाक अटैक कर रहा है, खूनम खान हो गया मैं तो।
franklin गया तू।
अबे भाई साहब कमर पे मारी भर के, मैं तो हिल ही नहीं पा रहा, खूनम खान कर दिया इसने तो। अबे लाते भी मार रहा है।
क्यों क्या हुआ franklin, तू तो मुझे मारने की बात कर रहा था। क्यों franklin अब निकल गई सारी हैकड़ी।
गाइस तुम फटाफट वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मेरी कोई हेल्प करने के लिए आ जाए, वरना तो आज ये मुझे मार देगा।
franklin तू कुछ भी कर ले, आज मेरे हाथों से तू बचेगा नहीं। यहाँ पर मैंने अपना भाला निकाला है और ये भाला सीधा तेरे सीने में जाएगा franklin.
अबे नहीं यार गाइस यार तुम फटाफट वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वरना ये भाला मेरे सीने में फाड़ देगा हेल बॉस।
franklin बस बहुत बोले तूने, अब ये भाला तेरे सीने में जाकर ही रहेगा।
वो हेल बॉस franklin को टच भी मत कर लियो।
अरे अब ये कौन आया? लगता है इसको भी इस franklin की तरह पिटना है। अबे तू कौन है बे?
मेरा नाम स्पाइडरमैन है और अगर तूने franklin को हाथ भी लगाया ना तो तेरे हाथ काट लूंगा मैं। अबे ओ मकड़े जा रहा है या फिर इस franklin की तरह पिटना चाह रहा है तू भी? हाँ पिटना चाह रहा हूँ, अगर मार सकता है तो मार ले।
लगता है मकड़े तेरे में कुटाई लगानी पड़ेगी, तू प्यार से नहीं मानेगा।
हाँ हाँ लगा, मैं भी तो कह रहा हूँ लगा कुटाई, देखते हैं तेरे में कितनी पावर से। रुक मकड़े तेरी भैंस क्या, निकल यहाँ से। अरे ये तो हिला भी नहीं सही से। रुक रुक मकड़े तेरी भैंस क्या, निकल यहाँ से। अरे ये क्या हेल बॉस, तू तो मुझे हिला भी नहीं पा रहा।
गाइस इस हेल बॉस ने तो मेरा भूत भर दिया हुआ, तो अच्छा है कि सही टाइम पे स्पाइडरमैन आ गया, वरना तो आज ही मुझे जान से मार ही देता।
franklin जल्दी serbian dancing lady की डेड बॉडी लेके टोनी के पास जाओ जल्दी।
लेकिन स्पाइडरमैन मैं तुम्हें अकेले अकेले छोड़ सकता हूँ इस हेल बॉस के साथ?
franklin तुम मेरी चिंता मत करो, इस हेल बॉस से तो मैं निमट लूंगा।
अबे मखड़े तू निपटेगा मेरे से, तेरे को तो बाद में देखूंगा, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ये franklin उठ कैसे गया, इसमें तो बहुत हिम्मत है।
हेल बॉस ये बात तो तूने एकदम सही की, हिम्मत तो मेरे में बहुत है।
franklin इससे बातें क्यों कर रहा है, ये तेरे को पेल देगा फटाफट। तुझसे जो क्या है कि टोनी के पास लेके जा serbian dancing lady की डेड बॉडी, फटाफट जा, इससे बातें मत कर।
लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगा मकड़े, तुझे तो बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले इसको पेलता हूँ। अरे ये क्या है, पीछे से क्या करा स्पाइडरमैन तूने? अरे नहीं नहीं नहीं, ये क्या हो रहा है मेरे को? अरे नहीं मैं बेहोश हो रहा हूँ, क्या हो रहा है पता नहीं गया।
franklin मैंने इस हेलबॉस को थोड़ी देर के लिए बेहोश कर दिया है, अब इससे पहले कि उठे फटाफट serbian dancing lady के चेले को टोनी के पास लेके जाओ, जल्दी करो, बिल्कुल भी टाइम नहीं है हमारे पास क्योंकि कभी भी उठ सकता है।
अच्छा ठीक है स्पाइडरमैन, जा रहा हूँ मैं, कोशिश कर रहा हूँ जल्दी जाने की, लेकिन इस हेल बॉस ने मुझे इतना मारा है कि मेरे से सही से चला तक नहीं आ रहा, तुम देख सकते हो।
franklin हिम्मत करो, जल्दी जाओ क्योंकि हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है।
हाँ हाँ जल्दी ही जा रहा हूँ मैं। एक तो गाइस यार इस ट्रक के ऊपर चलना भी एक बहुत बड़ी चुनौती है, लेकिन हम फाइनली ऊपर आ चुके हैं। दरवाज़ा खोल दिया है मैंने एंड फाइनली ट्रक के अंदर बैठ चुका हूँ मैं। तो चलो फिर फटाफट निकलते हैं टोनी के पास, let's go guys.
बहुत बढ़िया, franklin यहाँ से serbian dancing lady के चेलों को लेके जा चुका है टोनी के पास। लेकिन एक मिनट, ये क्या, serbian dancing lady का चेला हेलबॉस कहाँ चला गया? लगता है मुझसे डर के भाग गया ये। लेकिन एक मिनट, यहाँ पर सब लोग भाग क्यों रहे हैं? लगता है कुछ तो गड़बड़ी है। अरे ये किसने अटैक करा मुझ पे?
मखड़े मैंने अटैक करा, तू तो मरेगा नुबड़े।
हेलबॉस मरूंगा मैं नहीं, मरेगा तो तू। निकल यहाँ से, निकल, और ये निकल यहाँ से।
मखड़े तू बचेगा नहीं मेरे हाथ से, तेरे तो मुंह पे लात मारनी पड़ेगी। ओहो क्या ही लात मारी, मजा आ गया। रुक रुक, खड़ा हो खड़ा हो, तेरे को तो शौक देना पड़ेगा वही पुराने वाला, तेरे को शौक दिया, निकल यहाँ से। अरे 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 ये क्या करा है स्पाइडरमैन तू? अरे नहीं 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 नहीं, ओ। एक और गुस्सा, निकल यहाँ से। अब तो तेरा उठना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। बहुत बढ़िया, इसको मार ही दिया आखिरकार मैंने। मखड़े तूने मुझे मारा है, इसका बदला मैं जरूर लूंगा, मैं लौट कर जरूर आऊंगा।
पता नहीं इसकी आवाज कहाँ से आई थी, लेकिन इतना मुझे जरूर पता है अब ये मेरे से डर के भाग चुका है।
मखड़े डर के वो भी तुझसे भागूंगा, इतने बुरे दिन नहीं आए मेरे, आ रहा हूँ तेरे को पेलने के लिए।
एक मिनट गाइस, लगता है दोबारा से आ रहा है मुझसे लड़ने के लिए, आ जा। अरे ये क्या, ये कहाँ से है एकदम से? रुक तेरे को तो ये पेलता हूँ।
तू क्या पेलेगा इस बार, तो मैं तुझे पेलूंगा।
अरे एकदम से तुझमें इतनी ज़्यादा पावर्स कहाँ से आ गई? मेरे पास पहले से इतनी पावर्स थी, तेरा तो अब मैं भूत भरता हूँ। निकल यहाँ से, मेरा भूत भरेगा। क्या हिलात मारी इसकी मैंने।
अरे बहुत हुआ, तेरा भूत भरना पड़ेगा अब मखड़े, तेरा तो भूत भर दूंगा। तेरी वजह से वो franklin मेरे हाथ से निकल गया, तेरी भैंसियत, निकल यहाँ से।
हेलबॉस के बच्चे निकल यहाँ से, और निकल यहाँ से,
तू निकल यहाँ से। आया मजा, रुक तेरे पे तो कार फेंकनी पड़ेगी।
अरे नहीं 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 नहीं, नहीं, कार फेंक दी, बड़ी भर के लगी है, शिट।
मखड़े अभी तो शुरुआत है, तेरे को तो मैं और पेलूंगा।
तेरी जुबान बहुत चली है हेलबॉस, निकल यहाँ से। क्या ही लात मारी है, निकल यहाँ से, गुस्सा का।
अरे बहुत, निकल यहाँ से तू गुस्सा का। अब मखड़े तेरे को खत्म करने का टाइम आ चुका है।
अरे ये कौन सा अटैक था?
अरे तो देख कौन सा अटैक करता हूँ, ले पटकी खा।
अरे नहीं नहीं, गया मैं।
5 minutes later.
अच्छा तो मुझे मार के यहाँ आ गया तो रुक, तेरे को तो अभी बताता हूँ। हेल बॉस से निकल यहाँ से, क्यों आया मजा गुस्सा खा के?
मकड़े तूने मुझे गुस्सा दिला दिया, अब देख कैसे पहलता हूँ।
अरे नहीं, बड़ी भर भर के लग रही नहीं, और भाई मेरी तो हड्डी पसली एक कर दी इसने।
मकड़े तेरी वजह से वो franklin मेरे हाथ से निकल गया, तू गया यहाँ से। अरे मैं गया।
Much, much, much later.
Finally guys मैं serbian dancing lady के चेलों को टोनी के पास लेकर आ चुका हूँ। अब टोनी तो सबसे पहले मुझे ये बता कि आखिर तूने serbian dancing lady के चेलों की डेड बॉडी को अपने पास क्यों बुलवाया है?
क्योंकि franklin हम इनकी डेड बॉडी का यूज करके shinchan, चॉपर और KRATOS को जिंदा कर सकते हैं।
मगर कैसे टोनी?
franklin बराबर में एक मशीन है और इसका serbian dancing lady ने यूज करके अपने चेलों को जिंदा करा था।
तो तुम्हारे कहने का मतलब टोनी ये है कि हम इस मशीन का यूज करके shinchan, चॉपर और KRATOS को भी जिंदा कर सकते हैं।
तुमने बिल्कुल सही कहा franklin.
लेकिन टोनी हमारे पास तो shinchan, चॉपर और KRATOS की डेड बॉडी नहीं है, तो हम उनको जिंदा कैसे करेंगे?
franklin जैसे मैंने इस मशीन को बना लिया वैसे हम shinchan, चॉपर और KRATOS की डेड बॉडी भी ढूंढ लेंगे, तुम उसकी चिंता मत करो।
मतलब टोनी वो मशीन नहीं है जो serbian dancing lady ने यूज करी थी?
हाँ franklin ये वो मशीन नहीं है, लेकिन ये काम बिल्कुल उसकी तरह करती है।
लेकिन टोनी मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि आखिर तुमने अपने सूट को बाहर क्यों रख रखा है?
तुम्हारे लिए बाहर रख रखा है franklin.
मतलब टोनी आखिर कहना क्या चाह रहे हो?
मतलब franklin तुम इस सूट को फटाफट पहन लो।
तुम्हारा सूट पहन लूं टोनी, लेकिन क्यों?
franklin पहले पहनो फिर बताऊंगा।
अच्छा ठीक है टोनी पहनता हूँ। लो टोनी पहन लिया सूट। अब तुम मुझे ये बताओ कि आखिर तुमने मुझे इसको पहनने के लिए क्यों दिया है?
franklin ये मशीन पूरी तरीके से नहीं बनी, अभी सिर्फ एक चीज़ की कमी है और वही चीज़ तुम्हें लेकर आनी है।
टोनी अब तुमने मुझे अपना सूट दे दिया है तो मैं कुछ भी लेकर आ सकता हूँ, लेकिन आखिर है क्या चीज़ ये तो बताओ।
franklin ये मशीन बिना मैजिकल एग के काम नहीं करेगी और तुम्हें यही मैजिकल एग को लेकर आना है franklin.
अच्छा तो ये मैजिकल एग मिलेगा कहाँ?
franklin अब ये मैजिकल एग लॉस सैंटोस के माफिया के पास है और तुम्हें इनसे इस मैजिकल एग को लेकर आना है।
ठीक है तो टोनी मैं जा रहा हूँ मैजिकल एग को लेने के लिए उन माफियाओं से, लेकिन तुम पहले मेरे को लोकेशन तो भेज दो, आखिर वो माफिया मेरे को मिलेंगे कहाँ?
franklin माफियाओं की लोकेशन मैंने तुझे पहले ही भेज दी है।
ठीक है तो टोनी मैं निकलता हूँ उन माफियाओं के पास मैजिकल एग को लेने के लिए। गाइस पिछले एपिसोड में नरूटो ने serbian dancing lady के तीनों चेलों को जान से मार दिया होता है। अब इसके बाद franklin serbian dancing lady के तीनों चेलों की डेड बॉडी को टोनी के पास लेके जा ही रहा होता है कि वहां पे एकदम से हेल बॉस आ जाता है उन तीनों के डेड बॉडी को लेके जाने के लिए। लेकिन franklin हेल बॉस को ये करने से रोकता है और उसके बाद हेल बॉस franklin को बहुत ज्यादा बुरी तरीके से मारता है। अब इससे पहले कि हेल बॉस franklin को जान से मारता, वहां पे एकदम से स्पाइडरमैन आ जाता है franklin को बचाने के लिए और फिर स्टार्ट हो जाती है एक बहुत ज्यादा खतरनाक फाइट हेल बॉस और स्पाइडरमैन में। स्पाइडरमैन और हेल बॉस की फाइट की वजह से franklin को मौका मिल जाता है serbian dancing lady के तीनों चेलों की डेड बॉडी को लेके जाने के लिए टोनी के पास, तो यही करता है। फिर जब हेल बॉस को पता लगता है कि franklin serbian dancing lady के चेलों की डेड बॉडी को लेके जा चुका है और उसके बाद फिर हेल बॉस को आता है बहुत ज्यादा गुस्सा और फिर वो स्पाइडरमैन को बहुत ज्यादा बुरी तरीके से मारता है। अब गाइस यहाँ पर franklin किसी तरीके से serbian dancing lady के चेलों की डेड बॉडी टोनी के पास लेकर आ ही जाता है फाइनली। और फिर यहाँ पर franklin को पता लगता है कि अगर उसको KRATOS, shinchan और चॉप को जिंदा करना है तो उसको मैजिकल एग को लाना पड़ेगा जो कि लॉस सैंटोस की सबसे ज्यादा बड़ी गैंग के पास है। और फिर franklin आयरन मैन का सूट पहनकर चले आता है मैजिकल एग को लाने के लिए लॉस सैंटोस की सबसे ज्यादा बड़ी गैंग से।
आखिरकार हमें मैजिकल एग मिल ही गया और इसका यूज करके हम बन जाएंगे पूरे लॉस सैंटोस की सबसे ज्यादा पावरफुल गैंग।
अफसोस कि ऐसा कभी हो नहीं पाएगा क्योंकि ये मैजिकल एग मैं लेके जाऊंगा यहाँ से।
अबे और टीन के डिब्बे तो दिखता नहीं कि यहाँ पे कितने लोगों पे गने, एक मिनट के अंदर तुझे भून के रख देंगे। चुपचाप चला जाए यहाँ से वरना फालतू में मर जाएगा।
गाइस ये दिखने में तो लड़की है लेकिन इसकी आवाज़ आदमी की तरह जो भी है। इसने मेरे को टीन का डिब्बा बोला। रुक तेरी भैंस की आँख, निकल यहाँ से।
बॉस को मारा हम तो छोड़ेंगे नहीं।
मुझे नहीं छोड़ेगा, एक ही झटके में ज़मीन पे लेट गया। अगर तुम लोगों को अपनी जान प्यारी है तो मेरे को चुपचाप मैजिकल एग को लेके जाने दो, वरना तुम भी इनकी तरह मरोगे।
तुझे इतनी आसानी से मैजिकल एग को लेके जाने नहीं देंगे।
तू बोला निकल यहाँ से, मेरे बीच में बोलेगा तू। हाँ जब मैं बात करूँ तो बोला कैसे तू, और तू क्या तेरे अच्छे मेरे को मैजिकल एग को लेके जाने देंगे। अब तुम दोनों बताओ कि मेरे को मैजिकल एग को लेके जाने दे रहे हो या फिर नहीं।
हाँ हाँ ले जाओ, हाँ, हम कुछ नहीं करेंगे, लेकिन प्लीज मारना मत।
अब तुम लोग बताओ, तुम्हें तो कोई दिक्कत नहीं है ना?
नहीं नहीं, हमें भी कोई दिक्कत नहीं है।
गाइस यहाँ पर तो इनके दिलों में मेरा खौफ बैठ गया है। तो चलो अब हम लोग फटाफट मैजिकल एग को उठाते हैं और यहाँ से निकलते हैं।
ओए टीन के डिब्बे मैजिकल एग को उठा मत लियो।
एक मिनट गाइस, ये आवाज़ कहाँ से आई? एक मिनट, पीछे से सारे लोगों ने हमला कर दिया। तुम लोगों ने मेरे को बातों में फंसा दिया और पीछे से अपने बंदों को बुलवा लिया। मैं तुम में से किसी को नहीं छोड़ूंगा। बस बहुत हुआ गाइस, अभी इन लोगों को पेलना ही पड़ेगा। निकल यहाँ से, और तू भी निकल यहाँ से। और कहाँ बंदे ये रहे, निकल तुम्हारी भैंस का, मेरे को पीछे से पेल ले हो, पीछे से गन मारो, निकल यहाँ से, और तू भी निकल यहाँ से। है अब कोई जो मरना चाहता है?
पीछे देख।
एक मिनट गाइस, पीछे से आवाज है। अच्छा तो कार लेकर आ गए, तुम्हारी कार को ही फोड़ दूं और तुम्हें ही फोड़ दूंगा, निकल यहाँ से।
अरे अरे ये कैसा अटैक था?
अभी तो बेटा मैं आयरन मैन के नॉर्मल अटैक कर रहा हूँ, अगर मैंने स्पेशल अटैक कर दिया ना तो ये जगह पूरी तबाह हो जाएगी। वेट गाइस, पीछे से गैंग के बंदे आ रहे हैं जो कि मैजिकल एग को लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगा, मैं इनमें से किसी को छोड़ूंगा नहीं।
अबे टीन के डिब्बे छोड़ेंगे तो हम तुझे नहीं।
मुझे नहीं छोड़ोगे, रुको तुम्हारी भैंस का, निकल यहाँ से, और तो इधर निकल यहाँ से।
अबे तुझे गन्स का असर क्यों नहीं हो रहा?
क्योंकि मेरे पास आयरन मैन का सूट है, मैं तुम लोगों का भूत भर दूंगा। निकल यहाँ से, निकल यहाँ से, और निकल यहाँ से। क्यों आया मजा दिखा जरा, मेरा गन मारेगा, निकल यहाँ से। भाई मेरे को गन मारा था गाइस, लिटरली यार मैंने का सूट तो बहुत ज्यादा ओपी है। तू का यार निकल यहाँ से। गाइस यहाँ पर एक साथ इतने सारे बंदे मेरे पे गन चला रहे थे, लेकिन भाई मेरे को एक खरोच तक नहीं आई, क्योंकि भाई मेरे पास है आयरन मैन का सूट। लेकिन एक मिनट गाइस, यहाँ पे तो बहुत सारे बंदे आ चुके हैं गाड़ी लेके, मैं तुम लोगों को छोड़ूंगा नहीं, निकलो यहाँ से। गाइस बस बहुत हुआ, इन लोगों को मेरे को एक साथ उड़ाना पड़ेगा। अब देखो मैं क्या करता हूँ, तुम तो गए।
अरे करने क्या वाला है,
तुम निकलो यहाँ से। भाई साहब एक ही बारी में सबको उड़ा दिया, गाड़ी तक फोड़ दी भाई। भाई साहब गाइस यार आयरन मैन का सूट तो मेरी सोच से भी ज्यादा पावरफुल है, लेकिन एक मिनट, ये बंदा पीछे से मेरे को पहला, निकल यहाँ से।
अरे गया मैं।
गाइस यार ये बंदा पीछे से मेरे को पहले था, लेकिन एक मिनट, यहाँ पर और बंदे आ चुके हैं, मैं तुम्हारी गाड़ी को फोड़ दूंगा, निकलो यहाँ से, निकलो यहाँ से। भाई साहब एक गाड़ी भी गई। भाई यहाँ पे तो बंदे आते जा रहे हैं, मैं छोड़ूंगा नहीं तुम में से किसी को, सबको मारूंगा। गाइस यहाँ पे एक साथ बहुत बंदे आ चुके हैं, तुम लोग गए। भाई एक ही बारी में सबको मार दिया गाइस, क्या ही पावर है भाई आयरन मैन के सूट के अंदर। लेकिन एक मिनट गाइस, यहाँ पे और बंदे आ चुकी गाड़ी लेकर, मेरे को लगता है गाइस जरूर कोई इनको कॉल करके बुला रहा है, लेकिन मैं इनकी गाड़ी फोड़ दूंगा, निकल यहाँ से। मेरे को मारेगा, मेरे को मारने के लिए आया। एक मिनट गाइस, एक बंदा ये रहा भाई, इसके तो भाई क्या ही मारा है मैंने। एंड भाई यहाँ पे तो बहुत सारे लोग हैं, किस किस को मारो मेरे को समझ में नहीं आ रहा।
एंड ये रहा एक बंदा, निकल यहाँ से, मेरे को मारेगा एंड तू भी मारेगा, निकल यहाँ से। गाइस यार इन सबको तो मैं एक ही एक बार में मार रहा हूँ, एक ही अटैक में मार रहा हूँ। बहुत बढ़िया गाइस, मेरे को लगता है यहाँ पे मैंने सारे के सारे गैंग के बंदों को मार दिया है। अबे यार गाइस और बंदे आ चुके हैं यहाँ पर, लेकिन मैं इनमें से किसी को नहीं छोड़ूंगा, पता नहीं इनको बता कौन रहा है। अब देखो मैं क्या करता हूँ। भाई साहब आयरन मैन का स्पेशल अटैक करा यहाँ पे मैंने। भाई साहब गाइस यहाँ पर मैंने एक ही बारी में सारी गाड़ी उड़ा दी भाई। एक मिनट, यहाँ पे और बंदे जिंदा हैं, इन गाड़ियों के पीछे छुपके हुए हैं, मैं इनमें से किसी को नहीं छोड़ूंगा। अब देखो मैं क्या अटैक करता हूँ। 1 2 एंड ये 3। भाई साहब कई ये लोग। चलो गाइस इस कार के पीछे छुपके हुए थे, उनको तो मार दिया, लेकिन एक बंदा यार इसको भी उड़ा दिया यहाँ पे। एंड यहाँ पर भी कुछ बंदे, भाई ये बंदे पूरे के पूरे चारों तरफ फैल चुके। देखो यहाँ पर 3 बंदे, मैं इनमें से किसी को नहीं छोड़ूंगा, निकलो यहाँ से। वेट गाइस यहाँ पे आयरन मैन के सूट की पावर कम हो चुकी है, तो मैं एक काम करता हूँ, थोड़े नॉर्मल अटैक करता हूँ। तुम्हारी भैंस की आंख, तुम्हें तो मैं गोली छुड़ाऊंगा। 1 2 एंड 3, निकल यहाँ से, और तू भी निकल यहाँ से, और तू भी निकल यहाँ से। गाइस मैंने 3 सेकंड के अंदर यहाँ पर 3 बंदों को मार दिया, लेकिन एक मिनट मेरे को पीछे से कौन मारा है, मैं छोड़ूंगा नहीं, कौन है। एक मिनट भाई यहाँ पे तो बड़ी वाली गन लेकर आ गया, रुको तुम्हें तो मिसाइल उड़ाता हूँ। गाइस यहाँ पे मैंने इनको मिसाइल उड़ा दिया, बहुत बढ़िया। गाइस यहाँ पर तो बंदे आते आ रहे हैं, मैं एक काम करता हूँ फटाफट मैजिकल एग को उठाता हूँ और यहाँ से निकलता हूँ। यहाँ पे गाइस मैंने मैजिकल एग को उठा लिया, लेकिन यहाँ पे तो भाई साहब बहुत सारे बंदे आ चुके हैं। बस बहुत हुआ गाइस, इन लोगों को मैं एक ही झटके में खत्म करूंगा। मेरे पास अब भी थोड़ी सी एनर्जी बची है। अब तुम गए 1 2 3, भाई साहब सबको उड़ा दिया। भाई क्या पावर है भाई आयरन मैन के सूट के अंदर, एक सेकंड के अंदर भाई पूरी की पूरी गैंग को खत्म कर दिया यहाँ पे मैंने। तो चलो गाइस अब हम लोग फटाफट यहाँ से निकलते हैं, हमें मैजिकल एग भी मिल चुका है, बहुत बढ़िया। गाइस अगर तुम्हें GTA 5 के अलावा कोई और से गेम्स देखने तो मैंने एक नया चैनल बनाया जिसके अंदर मैं फेस कैम के साथ अलग अलग गेम्स की गेम प्ले वीडियोस डालता हूँ, तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगी। एक मिनट गाइस यहाँ पे तुम देखो पीछे कुछ है। ग्रेनी, ओ कसम ग्रेनी भाई इतनी सी आवाज नहीं करती है।
पता नहीं ये franklin कहाँ रह गया, अब तक तो उसको मैजिकल एग को लेकर आ जाना चाहिए था।
टोनी मैं आ गया, तू तो गया बेटा।
अरे ये क्या, ये आवाज कहाँ से आई?
इधर देख टोनी।
अरे आखिर है कौन तू? आज से पहले मैंने तुझे कभी नहीं देखा।
टोनी मैं serbian dancing lady का चेला हेल बॉस, और आज मैं तुझे खत्म कर दूंगा।
अच्छा तो तू है हेल बॉस, और सबसे पहले तो मुझे ये बता कि तूने स्पाइडरमैन के साथ क्या करा?
उस स्पाइडरमैन को तो मैंने इतना मारा है कि अब वो कभी खड़ा नहीं हो सकता। और टोनी अब बारी है तेरी, तेरे को तो मैं सीधा ऊपर पहुंचाऊंगा।
आखिर हेल बॉस तू मेरे साथ करने क्या वाला है?
टोनी बस देखते रहे मैं तेरे साथ क्या करने वाला हूँ।
गाइस यहाँ पर तो मैं इसे लड़ भी नहीं सकता क्योंकि मेरा सूट franklin लेके गया हुआ है। अगर मेरा सूट मेरे पास होता ना फिर इसको मैं बताता।
टोनी तो अपनी औकात के हिसाब से बातें कुछ ज्यादा बड़ी बड़ी करता है। अब सबसे पहले तो पीछे देख देख मैंने क्या करा है।
अभी रुक जा, अभी देखता हूँ आखिर ऐसे तूने क्या कर दिया। अरे ये क्या, serbian dancing lady के चेलों की डेड बॉडी कहाँ चली गई? Hell boss Serbian dancing lady के चेलों की डेड बॉडी कहाँ गई, चुपचाप बता दे।
टोनी तू बहुत बोलता है, अब देख मैं तेरे साथ क्या करता हूँ। तू तो गया बेटे।
अरे आखिर करने क्या वाला है बॉस तू?
बस देखता रहे मैं क्या करने वाला हूँ। 3 2 और ये 1, तू तो बेटे टोनी गया, निकल यहाँ से।
अरे अरे ये क्या हो रहा है? अरे अरे ये क्या हो रहा है? अरे मेरे सीने में क्या आता आ रहा है ये? अरे आखिर तूने क्या करा है?
क्या हुआ टोनी, निकल गई हवा? अभी तो बहुत बोल रहा था।
अरे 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 ये क्या हो रहा है? अरे नहीं अरे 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 ये क्या हो रहा है, मेरे सीने में जाते आ रहा है।
टोनी तो गया और अब टाइम है इस मशीन को पूरी तरीके से तबाह करने का, क्योंकि serbian dancing lady नहीं चाहती कि टोनी किसी को भी जिंदा करे।
अरे आखिर तू करने क्या वाला है हेल बॉस?
बस देखते रहे टोनी मैं क्या करने वाला हूँ।
अरे नहीं, इतनी ज़्यादा खतरनाक तरीके से क्यों हंस रहा है तू हेल बॉस?
क्योंकि यहाँ पे सब कुछ खत्म होने वाला है, सब कुछ जाएगा।
अरे नहीं हेल बॉस, ये क्या करा तूने?
Few moments later.
अरे बच गया, वरना आज तो मैं मर ही जाता। उस serbian dancing lady के चेले हेलबॉस ने पता नहीं कौन सा अटैक करा। यहाँ पर मैं पूरा खून में लथपथ हो गया और एक मिनट यहाँ पर मेरा पूरा मैंशन तबाह हो गया। और वो हेलबॉस serbian dancing lady के सारे चेलों की डेड बॉडी लेके चला गया और ऊपर से मशीन भी तोड़ दी, सब कुछ बर्बाद हो गया यहाँ पर। तो जितना मुझे लगता है कि serbian dancing lady का चेला वो हेलबॉस serbian dancing lady के सारे चेलों की dead body Serbian dancing lady के पास लेके गया होगा ताकि वो उन तीनों को जिंदा कर सके। अगर वो तीनों जिंदा हो गए फिर तो बहुत बड़ी तबाही हो जाएगी, वो तीनों मिलके हम सबको मार देंगे। हमें कुछ भी करके serbian dancing lady के चेलों को जिंदा होने से रोकना होगा, क्योंकि इस बार वो और भी ज़्यादा पावरफुल होकर जिंदा होंगे।
टोनी फाइनली मैं मैजिकल एग लेकर आ गया उन सारे गैंग वालों को मार के।
अब क्या ही फ़ायदा franklin, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ तबाह हो चुका है।
एक मिनट टोनी, तुझे इतनी ज़्यादा चोट कैसे लग रही है और मशीन कहाँ चली गई और serbian dancing lady के तीनों चेले कहाँ गायब हो गए?
यहाँ पर हेलबॉस आया था और उसने serbian dancing lady के तीनों चेलों को गायब कराया और साथ ही उसने यहाँ पर इतना ज़्यादा बड़ा ब्लास्ट करा कि वो मशीन टूट गई और साथ ही मेरा मेंशन भी पूरी तरीके से तबाह हो गया और मेरी हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, मैं तो मरते मरते बचा हूँ। ओ शिट टोनी, ये तो बहुत बुरा हुआ, लेकिन वो हेल बॉस भी बहुत ज़्यादा चला के जब यहाँ पर कोई नहीं था, वो जब तुम पे अटैक करने के लिए आया, अगर तुम पे तुम्हारा सूट होता तुम तो उसका भूत भर देते। अब जो हो गया सो हो गया franklin, अब तुम्हें कुछ भी करके serbian dancing lady के चेले को जिंदा होने से रोकना होगा। वो हेल बॉस उनको लेके जा चुका है serbian dancing lady के पास। अगर serbian dancing lady ने उन्हें जिंदा कर दिया ना फिर तो बहुत बड़ी तबाही हो जाएगी।
कह तो तुम सही रहे हो टोनी, लेकिन मैं अकेले serbian dancing lady और हेल बॉस को कैसे रोकूंगा serbian dancing lady के चेले को जिंदा होने से रोकने के लिए, ये तो बताओ मुझे। बात तो तुम सही कह रहे हो franklin, लेकिन तुमने अपना सूट क्यों उतार दिया? क्योंकि सूट के अंदर मुझे तुम्हारी सही से आवाज़ नहीं आ रही। एक तो तुम इतना ज़्यादा हल्के बोल रहे हो, तुम्हारा चोट लग गई इस वजह से।
अब देखो Franklin, Thor, Hulk, Spiderman, Goku, Naruto सबके चोट लग रही है, वो तुम्हारी मदद तो कर नहीं सकते, तो तुम अकेले ही सबको रोकना पड़ेगा। देखो सब कुछ तुम पर ही है franklin.
लेकिन टोनी, अकेले serbian dancing lady और हेलबॉस को रोकने के लिए जाना सीधा मौत के मुंह में जाने के बराबर है।
तुम पे मेरा सूट है ना franklin, तो मेरे सूट का इस्तेमाल करके serbian dancing lady और हेलबॉस को रोक लो, वरना बहुत बड़ी तबाही हो जाएगी। पूरे लॉस सैंटोस को तबाह कर देंगे serbian dancing lady और उसके सारे चेले, और साथ ही हम सबको भी मार देंगे। टोनी और franklin में आगे आज उन serbian dancing lady और उसके चेले को छोड़ेंगे नहीं हम।
गाइस मेरे को तो लग रहा था कि मेरे को अकेले जाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर गोकू भी आ चुका है, बहुत बढ़िया। अब गाइस गोकू और मैं मिलके serbian dancing lady के चेले को जिंदा होने से रोकेंगे। अब इससे पहले कि हम लेट हुए फटाफट यहाँ से निकलते हैं। गोकू चलो फिर फटाफट।
हाँ franklin, फटाफट आयरन मैन का सूट पहनो, निकलते हैं यहाँ से।
गोकू और franklin ध्यान से, serbian dancing lady का नया चेला हेलबॉस बहुत ज्यादा खतरनाक है।
टोनी तो टेंशन मतलब मेरे पास तेरा सूट है और साथ ही मेरे साथ गोकू भी है, तो उस हेल बॉस को तो हम लोग मिलकर भूत भर देंगे और serbian dancing lady के चेले को जिंदा होने नहीं देंगे आज हम। तो चलो गाइस यार फटाफट आयरन मैन का सूट पहनते हैं और निकलते हैं यहाँ से serbian dancing lady के चेले को जिंदा होने से रोकने के लिए। Let's go. And finally हमने पहन लिया आयरन मैन का सूट। तो चलो फिर गोकू निकलते हैं यहाँ से serbian dancing lady के चेलों को जिंदा होने से रोकने के लिए। Let's go.
हाँ franklin चलो मैं तुम्हारे पीछे आ रहा हूँ।
चलो गाइस सर फटाफट चलते हैं, मेरे पीछे गोकू भी आ रहा है, बहुत ज़्यादा बढ़िया। आज तो गाइस हम हेल बॉस और serbian dancing lady को छोड़ेंगे नहीं और साथ ही serbian dancing lady के चेले को जिंदा होने भी नहीं देंगे, क्योंकि अगर वो जिंदा हो गए ना तो पहले से भी ज़्यादा पावरफुल होंगे और उनको हराना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। गाइस पिछले एपिसोड में franklin आयरन मैन का सूट पहनकर मैजिकल एग को लेने के लिए जाता है, वो भी लॉस सैंटोस की सबसे ज्यादा पावरफुल गैंग से, ताकि वो shinchan चॉपर KRATOS को जिंदा कर सके। गाइस आयरन मैन का सूट होने की वजह से franklin वहां पे सारे गैंग वालों को मार देता है और मैजिकल एग को लेकर निकल जाता है। अब इससे पहले कि franklin टोनी के पास पहुंचता, टोनी के पास हेलबॉस आ जाता है और उसके बाद हेलबॉस टोनी के मेंशन में बहुत बड़ा धमाका करता है, जिससे वो मशीन पूरी तरीके से टूट जाती है, जिससे shinchan चॉपर KRATOS को जिंदा करा जा सकता था। और साथ ही हेलबॉस serbian dancing lady के तीनों चेलों की डेड बॉडी लेके चले आता है serbian dancing lady के पास, ताकि serbian dancing lady उन लोगों को जिंदा कर सके। और यहाँ पर टोनी किसी तरीके से इस धमाके में जिंदा बच जाता है, लेकिन उसकी बॉडी से बहुत ज्यादा खून निकल रहा होता है। और इसके थोड़ी देर बाद franklin और गोकू को भी पता लग जाता है कि हेलबॉस serbian dancing lady के तीनों चेलों की डेड बॉडी लेके जा चुका है serbian dancing lady के पास। और यहाँ पे franklin और गोकू निकल जाते हैं serbian dancing lady के चेलों को जिंदा होने से रोकने के लिए, क्योंकि अगर वो जिंदा हो गए तो वो सबको मार देंगे। पता नहीं गाइस ये हेलबॉस गोकू को मारते मारते कहाँ ले गया, मेरे को कुछ भी करके गोकू की मदद करनी होगी।
पहले अपनी तो मदद कर ले।
अरे एक मिनट गाइस, हेलबॉस कहाँ से आ गया? ओ शिट, ये कौन सा अटैक करा? अरे गोकू तू कहाँ रह गया, जल्दी मेरी मदद कर।
franklin तुम घबराओ मत, मैं आ गया, इसका तो मैं भूत पड़ता हूँ। अरे यार गाइस क्या
गुस्सा मारा है गोकू ने यहाँ पर, गोकू इसको छोड़ना मत। एक मिनट गाइस, लगता है गोकू इसको पेलेगा। ओ भाई साहब क्या घूसे मार रहा है, हवा में उछाल उछाल के मार रहा है गोकू तो हेलबॉस को। गया भाई हेलबॉस तो गया पक्का। बहुत बढ़िया गाइस, यहाँ पर तो गोकू ने 2 मिनट के अंदर हेलबॉस को धूल चटा दी। चलो गोकू फटाफट आओ, इससे पूछते हैं कि आखिर ये serbian dancing lady के तीनों चेलों की डेड बॉडी कहाँ लेके गया है। हेलबॉस अगर तू जिंदा रहना चाहता तो चुपचाप बता दे कि आखिर तू serbian dancing lady के चेलों की डेड बॉडी कहाँ लेके गया है।
नहीं बताऊंगा। अरे ये क्या मेरे पे अटैक करा, तुझे छोड़ूंगा नहीं मैं franklin. और पूछ के क्या ही कर लेगा, वो तो जिंदा होने वाले हैं।
और ये क्या, ये हेलबॉस कहाँ चला गया? और इसने कहा था कि serbian dancing lady के चेले जिंदा होने वाले, इसका मतलब गोकू हम पे ज्यादा टाइम नहीं बचा है।
franklin तुमने एकदम सही कहा, हमें कुछ भी करके हेलबॉस को पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि वही बता सकता है कि serbian dancing lady का अड्डा कहाँ है।
मेरा इंतजार था ना, लो मैं आ गया।
अरे एक मिनट गाइस, हेलबॉस आ गया और साथ ही एक और बंदे को लाया है। एक मिनट गाइस, यहाँ पर गोकू को मार रहे हैं दोनों मिलके, मैं इनमें से किसी को नहीं छोड़ूंगा। अरे गाइस ये क्या, गोकू तो किसी को मारते मारते बहुत दूर ले गया, लेकिन ये रहा हेलबॉस, इसको तो मैं छोड़ूंगा नहीं। और एक मिनट, इसने क्या लात मारी मेरे मुंह पे, कोशिश।
अबे भाई साहब एक बार खड़ा होने तेरा तो मैं भूत भरूंगा हेल बॉस, तेरी भैंस के आँख। अरे ये क्या गाइस, ये तो घूम घूम के मार रहा है। एक मिनट गाइस, गोकू ने क्या घूसा मारा हेल बॉस की। वो भाई साहब गया हेल बॉस तो गया गाइस, पक्का गया। एक मिनट,
अरे गोकू के बच्चे तुझे मैं छोड़ूंगा नहीं, इधर आ, तेरी भैंस निकल यहाँ से, खड़ा हो खड़ा हो, निकल यहाँ से।
अरे गाइस ये क्या, हेल बॉस तो गोकू को मार रहा है। गोकू क्या कर रहे हो तुम, इससे नहीं पिट सकते, इसका तो भूत भर दो तुम। हेल बॉस ले घूसा का।
अरे ये क्या सा घूसा था भर के।
अरे अरे ये क्या, अरे अरे गया मैं। एक मिनट गाइस, यहाँ पर तो गोकू ने 2-3 घुसों के अंदर हेल बॉस को हरा दिया। भाई साहब हेल बॉस खड़ा तक नहीं हो पा रहा यहाँ पे। अब हेल बॉस के बच्चे चुपचाप बता दे कि आखिर तू serbian dancing lady के चेलों को कहाँ लेके गया था, आखिर serbian dancing lady का अड्डा कहाँ है?
franklin, यहाँ पर मुझे serbian dancing lady ने तुम्हें रोकने के लिए भेजा है, ना कि तुम्हें बताने के लिए कि वो कहाँ है।
हेल बॉस तेरे अंदर इतने छेद करेंगे कि तेरे खून भी सोचेगा कि आखिर निकले तो निकले कहाँ से। तू घबरा मत, तेरे तो अच्छे बताएंगे कि आखिर serbian dancing lady का अड्डा कहाँ है।
franklin तू बहुत बोला है, तेरी जुबान ना निकाले ना तो मेरा नाम भी हेल बॉस नहीं।
अरे ये क्या, ये हेल बॉस धमकी देके कहाँ चला गया? गोकू ये हेल बॉस तो मेरी सोच से भी ज्यादा पावरफुल निकला, तुमने इसको इतना मारा लेकिन ये तब भी खड़ा हो गया।
franklin मुझे लगता है serbian dancing lady ने अपनी पावर्स इसको दी होंगी जरूर, लेकिन एक मिनट franklin, वो आ रहा है दोबारा से बच के।
अरे गोकू कौन आ रहा है, तुम किससे लड़ रहे हो?
franklin तू गया निकल।
अरे यार कोई इसको हमें भाई क्या घूसा मारा है।
Few moments later.
Guys उस हेल बॉस ने ऐसा गुस्सा मारा कि पता नहीं मैं उड़ के कहाँ पर आ गया और 2 मिनट के लिए मैं तो बेहोश हो गया था। एक मिनट, लेकिन गाइस गोकू कहाँ चला गया? कहीं गोकू को हेल बॉस ने मार तो नहीं दिया?
franklin serbian dancing lady और उसके चेलों को मारने से पहले मैं मरने वाला नहीं हूँ।
चलो बढ़िया गाइस, गोकू तो मारा नहीं अभी, लेकिन गोकू तुमने क्या हेल बॉस को मार दिया?
नहीं franklin, मैं हेल बॉस को मारने वाला था लेकिन वो बच के निकल गया मुझसे।
franklin मैं आ गया, तू बचेगा नहीं मेरे हाथ से।
अरे एक मिनट गाइस, ये आवाज किसकी थी? अरे ये क्या, KRATOS तुम तो मर गए थे, तुम जिंदा कैसे हो गए?
अरे कौन KRATOS, मैं तो serbian dancing lady का चेला हूँ।
क्या बोल रहे हो KRATOS, तुम होश में तो?
अरे कौन KRATOS, मेरा नाम devil boss है और आज मैं तुम दोनों को मारने के लिए आया हूँ।
franklin KRATOS को कुछ समझ में नहीं आएगा, serbian dancing lady ने इसको अपने वश में कर रखा है।
गाइस वो serbian dancing lady हमारे दोस्त को हमें मारने के लिए इस्तेमाल कर रही है।
अबे ओ franklin, कौन सा दोस्त, बस बहुत हुआ, तुम दोनों को पेलने का टाइम आ चुका है, तुम तो मरोगे आज मेरे हाथ से।
नहीं KRATOS तो अपने ही भाइयों पे हमला नहीं कर सकता। KRATOS मेरे को पता है तू अपने आप को कंट्रोल कर सकता है। मेरे भाई KRATOS serbian dancing lady के वश में से निकलने की कोशिश कर, प्लीज कोशिश कर।
अबे क्या नाटक लगा रखा है, बस बहुत हुआ, तुम मरोगे आज।
अरे एक मिनट गाइस, KRATOS कहाँ गायब हो गया मेरे को धमकी देके?
franklin और गोकू तुम बचोगे नहीं हमारे।
अरे गाइस ये तो गाड़ी उड़ाते हुए अरे भाई साहब, अरे हेल बॉस तो आ गया, ये सब कुछ तेरा करा गया, तूने ही मेरे दोस्त KRATOS को
serbian dancing lady का चेला बना दे, इसने तो क्या गाड़ी फेंक के मारी, इसको मैं छोड़ूंगा नहीं हेल बॉस, तुझे छोड़ूंगा नहीं मैं।
गाइस वो दोनों मिलके गोकू को मार रहे होंगे, मेरे को गोकू की मदद करनी होगी। अरे यार एक तो मेरे सारा मैन का सूट संभल नहीं रहा है अभी से। लेकिन एक मिनट गाइस, यहाँ पर गोकू क्यों नहीं दिख रहा? कहीं गोकू को उन दोनों ने मिलकर मार तो नहीं दिया? एक मिनट गाइस, ये आ गए गोकू, और यहाँ पर तो बड़ी खतरनाक फाइट हो रही है गोकू और KRATOS के बीच में। गाइस यहाँ पर तो मैं गोकू की मदद भी नहीं कर सकता क्योंकि गाइस गोकू और KRATOS इतनी तेज लड़ने की मेरे को दिख तक नहीं रहे।
franklin मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं।
एक मिनट गाइस, यहाँ पर तो KRATOS है। KRATOS होश में आ भाई, KRATOS होश में आ, मैं तुझे मारना नहीं चाहता।
अरे कौन KRATOS, मेरा नाम devil boss
है। अरे KRATOS ऐसा मत करो, अरे पत्थर मारा है तो। अरे गाइस यहाँ पर तो गोकू लेके KRATOS को मारते मारते, एक मिनट लगता है अभी हेलबॉस को मारा जा रहा है। मैं काम करता हूँ गाइस, KRATOS को होश में लाने की कोशिश करता हूँ। KRATOS होश में आ जा, ये रहा KRATOS। KRATOS क्या कर रहा है तू भाई, होश में आ जा, हम तेरे दोस्त हैं, तू हमें ही मार रहा है।
अरे कौन दोस्त, मैं devil boss हूँ। सबसे पहले तो इस गोकू को पेलूंगा, उसके बाद तुझे।
एक मिनट गाइस, ये किसने मारा मुझे? जरूर गाइस ये हेलबॉस हो गई, इतनी फास्ट मारा है कि मेरे को दिख तक नहीं रहा। लेकिन एक मिनट गाइस, यहाँ पर हेलबॉस और KRATOS मिलकर अकेले गोकू को मार रहे हैं। मैं छोड़ूंगा नहीं इन दोनों को। गाइस सबसे पहले तो मैं इस हेलबॉस को मारूंगा, यही फसाद के जड़े। देखो गाइस ये रहा हेलबॉस, ये गोकू को मार रहा है, मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। हेलबॉस के बच्चे तरह। अरे गाइस ये क्या हुआ, हेलबॉस कहाँ चला गया? एक मिनट गाइस, यहाँ पर गोकू ने हेलबॉस का भूत बना दिया। एक मिनट गाइस ये क्या हुआ, किसने मारा मेरे को? मेरे सूट की पावर कम होती आ रही है, मेरे ब्लैक स्क्रीन आ गई थी एकदम से। एक मिनट गाइस, यहाँ पर गोकू कहाँ चला गया?
गोकू को मैंने मार दिया।
नहीं नहीं तेरी इतनी औकात नहीं। अरे ये क्या हेलबॉस, तूने क्या करा गोकू के साथ, अब मेरे साथ क्या करा है भाई साहब। एक मिनट गाइस, यहाँ पर तो दोनों मेरे को मार रहे हैं। बस गाइस बहुत तो मैं बहुत देर से इनसे पिटे आ रहा हूँ, अब इनको मारूंगा। एक मिनट गाइस, गोकू ये रहा, लेकिन KRATOS गोकू को बहुत ज्यादा बुरी तरीके से मारा है। मेरे को गाइस गोकू की मदद करनी होगी। KRATOS तो क्या कर रहा है? अरे ये क्या हेलबॉस आ गया। अबे भाई साहब ये हेलबॉस क्या कर रहा है, मेरे सूट की पावर जाती आ रही है गाइस। अगर ये ऐसी मेरे को मारता रहा तो मैं मर जाऊंगा, लेकिन मैं इसका भूत भर दूंगा। अरे अरे क्या कर रहा है, अरे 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 मार दिया, अरे मार दिया, अरे क्या कर रहा है franklin, तेरा तो मैं भूत भर दूंगा हेलबॉस, तेरे को तो मैं जला दूंगा।
अरे नहीं नहीं franklin छोड़ दे, जला क्यों रहा है? franklin हेलबॉस को छोड़ दे, मैं तेरे छोड़ूंगा नहीं।
एक मिनट गाइस, यहाँ पे तो KRATOS आ गया। अबे KRATOS क्या कर रहा है भाई, क्या कर रहा है तू यार, मैं तुझे मारना नहीं चाहता लेकिन मेरे को तुझे मारना पड़ेगा। और गोकू कहाँ गया, तूने गोकू के साथ क्या करा?
गोकू को पेल दिया।
नहीं गाइस, इनने गोकू को पेल दिया।
अब तेरे को पेलूंगा तू भी मरेगा, गोकू तो गया तू भी मरेगा।
अरे तूने अपने दोस्त को मार दिया, अरे क्या कर रहा है तू, मेरे को ही मारना चाह रहा है। मेरे सूट की पावर बहुत ज्यादा कम हो गई। अरे गाइस देखो ब्लैक स्क्रीन आ रही है। अरे गाइस मुझे इस पे अटैक करना पड़ेगा वरना ये मेरे को मार देगा। गाइस यहाँ पर मैं मरते मरते बचा हूँ, अभी मेरा सूट पूरा टूट जाता। लेकिन एक मिनट, KRATOS कहीं मर तो नहीं गया? KRATOS भाई उठ। अरे यार गाइस कहीं KRATOS मर तो नहीं गया? और गाइस गोकू का भी कोई अता पता नहीं, कहीं KRATOS ने सही में गोकू को मार तो नहीं दिया? नहीं गाइस ऐसा नहीं हो सकता, KRATOS गोकू को नहीं मार सकता। लेकिन गाइस KRATOS पहले से बहुत ज्यादा पावरफुल हो चुका है, हो सकता है उसने सही में गोकू को मार दिया हो। नहीं गाइस, जब serbian dancing lady खुद गोकू को नहीं मार पाई तो KRATOS क्या मारेगा? गाइस या तो गोकू बेहोश हो गया होगा या फिर KRATOS और हेलबॉस को ढूंढ रहा होगा। मैं एक काम करता हूँ, फटाफट इस हेलबॉस से पूछता हूँ कि आखिर serbian dancing lady का अड्डा कहाँ है। सबसे पहले हेलबॉस लिए खा।
अरे franklin नहीं,
मैं तुझे ऐसी टॉर्चर करता रहूंगा जब तक तू serbian dancing lady का अड्डा नहीं बताएगा।
अरे अरे ये नहीं बताऊंगा चाहे मर भी जाऊं।
नहीं बताएगा, बता जल्दी कहाँ है serbian dancing lady का अड्डा।
अरे पहले पकड़ तो ले।
अरे एक मिनट गाइस, ये कहाँ गायब हो गई एकदम से? गाइस ये हेलबॉस तो गायब हो गया। अब एक काम करता हूँ, सबसे पहले KRATOS को देखता हूँ, होप कि अब वो सही हो। एक मिनट, KRATOS कहाँ गायब हो गया ये? मुझे लगता है गाइस हेलबॉस KRATOS को भी लेके गायब हो चुका है। एक तो गाइस मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि आखिर गोकू गया तो गया कहाँ, लेकिन इतना तो गाइस मुझे पता है कि गोकू को हेलबॉस या KRATOS नहीं मार सकते।
franklin गोकू का तो नहीं पता, लेकिन तू हमारे हाथों से मरने वाला है।
एक मिनट गाइस, मेरे को लग रहा है हेलबॉस आ रहा है। एक मिनट गाइस, हेलबॉस आ गया, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं हेलबॉस, निकल यहाँ से।
हेलबॉस को छोड़ दे franklin.
अरे ये क्या, KRATOS यहाँ पर आ गया।
अरे गाइस यार ये दोनों को मेरे को एक साथ मिलके मारे। अरे क्या मेरा सूट बहुत ज़्यादा डैमेज होता आ रहा है, ऐसे में मर जाऊंगा, मेरे को यहाँ से फटाफट निकलना पड़ेगा गाइस। लेकिन एक मिनट, ये रोप कहाँ से आ रही है? अबे भाई साहब ये क्या करा यार। गाइस ये लोग तो मेरे को जाने भी नहीं दे रहे। गाइस मुझे इस वक्त गोकू की बहुत जरूरत है क्योंकि मैं अकेले इन दोनों को नहीं हरा सकता। होप की भाई ये दोनों अभी यहाँ पर नहीं। एक मिनट, तू दोबारा आ गया बस मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं इस बार। KRATOS को बीच में लड़ा था, अब देख तेरे को बताता हूँ, अकेले लड़ना मेरे से, निकल यहाँ से। अब आया मजा, अब पता लगा कौन है ज्यादा पावरफुल। एक मिनट, तू KRATOS तो दोबारा आ गया। एक मिनट तेरे को छोड़ूंगा नहीं, हेलबॉस सबको तेरा करा गया। एक मिनट, अबे यार ये क्या कर रहे हैं, दोनों के दोनों मारे। मैं KRATOS की वजह से दोबारा फंस गया। अरे यार गाइस यार गोकू कहाँ रह गया? मैं अकेले इन दोनों को नहीं हरा सकता। कोई पीछे से मार रहा है, कोई आगे से मार रहा है, मेरे को यहाँ से निकलना पड़ेगा। अरे ये तो निकलने भी नहीं दे रहे।
franklin तो मरेगा आज।
अरे गाइस आयरन मैन का सूट बहुत ज्यादा डैमेज हो चुका है, मेरे को फटाफट यहाँ से निकलना पड़ेगा। पता नहीं गोकू कहाँ रह गया, गोकू की वजह से मैं इन दोनों से बच के भाग रहा हूँ। गाइस अगर गोकू मेरे साथ होता ना तो अभी हम दोनों मिलकर इन दोनों का भूत भर देते। अब इससे पहले कि गाइस वो दोनों आगे दोबारा से मेरे पर अटैक करे, मेरे को फटाफट गोकू को ढूंढना पड़ेगा। एक तो यार आयरन मैन का सूट मेरे से अभी तक कंट्रोल नहीं हो रहा। एक मिनट, KRATOS आ गया।
अरे मरेगा तू franklin, दोनों मिलके तेरा भूत भर देंगे। जब तक गोकू आएगा उससे पहले तो हम तुझे मार देंगे।
गाइस मेरे को फटाफट यहाँ से निकलना पड़ेगा, मेरा सूट बहुत सारा डैमेज होता है। और भाई क्या घुमा घुमा के गुस्से मार रहे हैं दोनों के दोनों। चलो चलो गाइस यार फटाफट यहाँ से निकलता हूँ। एक मिनट, ये रोप कहाँ से? अरे ये क्या, KRATOS तो मेरे पीछे ही है और ये तो हवा में भी नहीं छोड़ रहा मेरे को। भाई साहब क्या घुसा मारा इनने, रस्सी से पकड़ के मेरे पीछे आ गया। निकलो गाइस यहाँ से निकलो, इससे पहले कि दोबारा यहाँ पर आई है। गाइस मैं इनसे बच के नहीं भाग सकता, मेरे को जल्दी गोकू को ढूंढना पड़ेगा वरना ये दोनों मेरे को पेल देंगे। लेकिन एक मिनट, मेरे को रोप से किसने खींचा? भाई दोबारा से आ गया हेलबॉस और KRATOS. मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, या तो मारूंगा आज ही तुम्हें मारूंगा। अरे यार गाइस ये दोनों तो भाई मौका नहीं दे रहे, भर भर के मार रहे हैं।
KRATOS तो गया।
अरे यार गाइस ये क्या हुआ?
Few moments later.
Guys इन दोनों ने मुझे इतना मारा कि मैं बेहोश हो गया और उसके बाद मैं किसी तरीके से बचते बचाता यहाँ पर छुपा हुआ हूँ। अब गाइस डर इस बात का है कि वो दोनों मेरे को ढूंढ ना लें। एक तो गाइस मुझे गोकू पे बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है, पता नहीं गोकू कहाँ रह गया। मेरे को लग रहा है वो मेरे को ढूंढ रहा होगा और मैं उसको ढूंढ रहा हूँ, इसी चक्कर में वो दोनों को दोनों फायदा उठा रहे हैं। लेकिन एक मिनट गाइस, यहाँ पे सब लोग डर के भाग क्यों रहे हैं? आखिर हुआ क्या है, इनसे पूछता हूँ। भैया तुम लोग भाग क्यों रहे हो, आखिर परेशानी क्या है?
अरे वो आ रहे हैं।
वो आ रहे हैं? कौन आ रहे हैं? अरे गाइस इन लोगों ने तो कुछ बोला नहीं, बस ये बोल रहे हैं कि वो आ रहे हैं, पता नहीं कौन आ रहे हैं। मेरे को लग रहा है गाइस जरूर कोई गैंगस्टर होंगे। गाइस मेरे पास भी आयरन मैन का सूट है, आने दो उनको, उनका भूत ना भर देना तो मेरा नाम भी franklin नहीं। लेकिन एक मिनट गाइस, यहाँ पे सारे लोग इतने डरते हुए क्यों भाग रहे हैं? आखिर हुआ क्या एग्जैक्टली बताओगे मुझे?
अरे बताने का टाइम नहीं, जल्दी भागो, मार देंगे तुम्हें भी।
आखिर गाइस ऐसा कौन आ गया जो लोग डर रहे हैं? अरे एक मिनट, ये कौन है? अरे ये तो KRATOS और हेलबॉस है, ये कहाँ पे आ गए यहाँ से? लगता है इनकी बात कर रहे थे वो।
आज तो franklin तो मरेगा, तुझे क्या लग रहा था कि तू हमसे बच
जाएगा? अरे यार गाइस इन लोगों ने तो मेरे को दोबारा से पेलना शुरू कर दिया। अरे गोकू तू कहाँ है, जल्दी आ मुझे बचाने के लिए। गाइस अगर तुम चाहते हो मेरे को गोकू मिल जाए तो यार फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वरना तो भाई ये लोग मेरे को पेल देंगे। भागो गाइस, मैं तो भाग रहा हूँ यहाँ से। गाइस ये लोग मेरे को हर जगह ढूंढ लेते हैं, मेरे को फटाफट गोकू को ढूंढना होगा वरना ये लोग मेरे को जान से मार देंगे।
Few moments later.
आखिरकार गाइस बहुत ढूंढने के बाद मेरे को फाइनली गोकू मिल चुका है। गोकू तू कहाँ चला गया था? मैं तो तुझे ढूंढते ढूंढते पागल हो गया। मैं अभी अभी मरते मरते बचा हूँ, दोनों मेरे को मारने वाले थे।
franklin में कौन सा बैठा हुआ था, मैं भी तुझे ही ढूंढ रहा था लेकिन तू मिलके ही नहीं दे रहा था।
आखिरकार गाइस मुझे गोकू मिल चुका है। अब आने दो KRATOS और हेलबॉस को, उनका भूत भर देंगे हम दोनों।
अरे franklin बच के वो दोनों आ गए। अरे गाइस यार हेलबॉस और KRATOS दोबारा आ चुके हैं। और गाइस यहाँ पे गोकू बहुत खतरनाक अटैक करा इन पे, लेकिन एक मिनट KRATOS यहाँ पर आ चुका है। लेकिन ये क्या, ये मुझे किसने मारा? एक मिनट गाइस यार गोकू ने तो पहले हेलबॉस को मारा और उसके बाद मारते मारते KRATOS को बहुत दूर ले गया।
लेकिन गाइस गोकू मारते मारते आखिर KRATOS को लेके कहाँ चला गया? मेरे को KRATOS नहीं दिख रहा, ना ही गोकू दिख रहा और ना ही हेलबॉस दिख रहा। आखिर कहाँ गए ये लोग? एक मिनट गोकू यहाँ पर आ चुका है।
और गाइस क्या मारा है यहाँ पर गोकू ने हेलबॉस को, इसको तो बहुत बुरी तरीके से मारते मारते लेके गया है गोकू बहुत दूर वो भी।
गाइस यहाँ पर मैं ढूंढते ढूंढते थक चुका हूँ, लेकिन मेरे को ना तो हेलबॉस मिला, ना ही गोकू मिला और ना ही KRATOS मिला। पता नहीं तीनों लड़ते लड़ते कहाँ चले गए। लिटरली गाइस गोकू अकेला इन दोनों पे भारी पड़ रहा है। अरे गोकू तुम आ गए, लेकिन हेलबॉस और KRATOS कहाँ चले गए? तुमने उन दोनों को मार दिया क्या?
franklin वो दोबारा मेरे हाथ से बच के निकल गए।
बस बहुत हुआ, तुम दोनों को पेलने का टाइम आ चुका
है। अरे गाइस यार ये दोबारा से आ चुके हैं, इस बार तो हम इन्हें छोड़ेंगे नहीं। अरे एक मिनट गाइस यार इन लोगों ने तो भूत भर दिया हमारा।
तू मरेगा आज franklin और ये गोकू भी।
अरे मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं हेलबॉस, निकल यहाँ से। पता लगा। एक मिनट गाइस यार गोकू और KRATOS की फाइट देखो, इन्होंने तो पूरे लॉस सैंटोस को तबाह कर दिया, इतनी खतरनाक फाइट कर रहे हैं। गाइस ये गोकू और KRATOS लिटरली बहुत ज्यादा खतरनाक फाइट कर रहे हैं। एक मिनट गाइस यहाँ पे हेलबॉस और KRATOS दोनों मिलकर गोकू को मार रहे हैं। मैं छोड़ूंगा नहीं, निकलो यहाँ से। गाइस क्या मारा है भाई साहब।
KRATOS मेरे भाई होश में, हम तुझे मारना नहीं चाहते।
अबे कैसा भाई, निकलो यहाँ से, मैं तुम्हारा भाई भाई नहीं हूँ, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, मैं serbian dancing lady का चेला हूँ।
बस बहुत हुआ, KRATOS ऐसे होश में नहीं आएगा, इसको तो मैं होश में लाऊंगा। अरे यार गाइस यहाँ पे तुम देखो भाई गोकू को गुस्सा आ गया, गोकू ने क्या मारा है KRATOS को। अरे एक मिनट ये KRATOS कहाँ चला गया? गाइस यहाँ पे तो गोकू बहुत ज्यादा गुस्से में, लेकिन एक मिनट ये हेलबॉस कहाँ से आ गया?
franklin वहाँ पे KRATOS गोकू का गेम बजाएगा और यहाँ पर मैं तेरा गेम बजाऊंगा, निकल यहाँ से।
अरे यार गाइस क्या अटैक करा इसने भाई, मेरी तो डैमेज हो गया सूट बहुत ज्यादा, लेकिन मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। अरे एक मिनट ये क्या हुआ? अरे गोकू भी यहाँ पे पिट रहा है। अरे गोकू को छोड़ KRATOS. भाई साहब यहाँ पे तो दोनों के दोनों मार रहे हैं, हमारी पावर्स कम पड़ती आ रही है, लेकिन कोई नहीं भाई। गाइस तुम यार वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि यार हमारी पावर्स बढ़े। मैं छोड़ूंगा नहीं KRATOS, तेरे को समझ में नहीं आता कि तू हमारा भाई और तू उल्टे हमें मार रहा है। एक मिनट गाइस लगता है बेहोश हो गया, चलो ठीक है। लेकिन एक मिनट अपना गोकू कहाँ चला गया और हेलबॉस कहाँ चला गया? मेरे को लग रहा है गाइस जरूर वो दोनों लड़े होंगे, लेकिन कहाँ लड़ रहे? एक मिनट यहाँ पे तो गोकू ने कहाँ में मार दी, लेकिन किसके मारे ये समझ में नहीं आ रहा। एक मिनट गाइस यहाँ पर तो गोकू अब भी लड़ रहा है, लेकिन लड़ किस तरह आ रहा है? ये तो हेलबॉस है, अभी तक मरा नहीं हेलबॉस। गोकू मारो बचाओ मुझे। अरे गाइस यार क्या गुस्सा मारा गोकू ने, एक ही गुस्से के अंदर हेलबॉस को लिटा दिया भाई।
क्यों हेलबॉस बहुत बोला था, अब निकल गई सारी हवा, गोकू ने तेरा भूत भर दिया, गोकू को मारेगा तो नूबड़े। हाँ
वो आ रहा है तुम्हारा भूत भरने के लिए, सब्र करो।
franklin बच के KRATOS आ रहा है। अरे गाइस ये क्या, KRATOS अभी तक नहीं मरा और गोकू KRATOS से लड़ने के लिए गया है। मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं हेलबॉस। सबसे पहले तो मैं गोकू की मदद करता हूँ KRATOS को हराने में।
एक तो गाइस गोकू और KRATOS इतनी स्पीड में लड़ते हैं कि मेरे को पता नहीं लगता कि आखिर लड़का रहे हैं।
गाइस ये रहे दोनों के दोनों लड़ रहे हैं। और गाइस यहाँ पे तो भाई साहब KRATOS गोकू को मार रहा है, वो भी बुरी तरीके से।
एक मिनट, मेरे को गोकू की मदद करनी होगी। अरे नहीं गाइस, यहाँ पे तो भाई साहब KRATOS गोकू को मारा है। अरे KRATOS तेरे को क्या हो गया है? अरे गाइस यार लगता है यहाँ पे गोकू को गुस्सा हो गया भाई, उछाल उछाल के मार रहा है KRATOS को गोकू। अरे ये KRATOS को समझ में नहीं आ रहा है कि हम इसके भाई हैं, लेकिन भाई यहाँ पे serbian dancing lady ने भाई इसके ऊपर जादू कर रखा है, पता नहीं क्या कर रखा है कि उल्टा हमें ही मार रहा है। एक मिनट गाइस, KRATOS और गोकू लड़ते लड़ते कहाँ चले गए?
franklin तुम यहीं रहो, इसको तो मैं बताता हूँ, इसको तो मैं आज होश में लाकर रहूंगा।
गाइस यहाँ पर तुम देखो गोकू और KRATOS के अंदर कितनी ज्यादा खतरनाक फाइट हो रही है भाई साहब। लेकिन एक मिनट, ये KRATOS ने मेरे को मार दिया। एक मिनट गाइस, यहाँ पे दोबारा से गोकू मुझे बचाने के लिए आ गया है। एंड एक मिनट भाई, KRATOS तो मुझे मार कर ही रहेगा। अरे गोकू बच्चा क्या कर रहा है तू? रुक जाओ गाइस, मेरे को ही बचाना पड़ेगा अपने आप को। गोकू पता नहीं कहाँ चला गया।
franklin बस करो, KRATOS मर जाएगा।
रुक जाओ, इसको बेहोश तो करने दो गोकू। सॉरी KRATOS, मैं तुझ पे अटैक तो नहीं करना चाहता, लेकिन मेरे को करना पड़ेगा।
अरे मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं।
अरे ये तो अभी तक बेहोश नहीं हुआ, निकल यहाँ से।
अरे franklin क्या क्या कर रहा है?
चलो बहुत बड़े गाइस, यहाँ पे KRATOS बेहोश हो चुका है। अब तुम एक काम करो गोकू की, इसको फटाफट टोनी के पास लेके जाओ।
franklin मैं तुम्हें अकेला अकेले छोड़ सकता हूँ हेल बॉस के साथ।
गोकू हेल बॉस को तो मैं देख लूंगा, तुम फटाफट KRATOS को टोनी के पास लेके जाओ, क्योंकि गोकू हमें कुछ भी करके KRATOS को serbian dancing lady के कंट्रोल में से निकालना पड़ेगा। और गोकू ये काम सिर्फ टोनी कर सकता है, तो तुम इसको फटाफट टोनी के पास लेके जाओ। और हाँ गोकू, मेरी चिंता मत करना, उस हेल बॉस को तो मैं देख लूंगा।
ठीक है franklin, मैं KRATOS को टोनी के पास लेके जा रहा हूँ, तुम उस हेल बॉस से पूछो कि आखिर serbian dancing lady का अड्डा कहाँ है।
हाँ हाँ ठीक है, तुम चिंता मत करो, मैं कर लूंगा सब। हेल बॉस आ रहा हूँ मैं, और आज तो मैं तुझसे सब उगलवा दूंगा कि आखिर तू serbian dancing lady के चेलों की डेड बॉडी कहाँ लेके गया है। अच्छा तो हेल बॉस तो यहाँ पर है, आ जा, तेरे को छोड़ूंगा नहीं आज। निकल यहाँ से, तेरी भैंस क्या, निकल यहाँ से। अरे कोई ये क्या, KRATOS कहाँ से आ गया?
तू तो मरेगा आज franklin, जैसे वो गोकू मरा है।
क्या गोकू मरा है? तूने गोकू के साथ क्या करा KRATOS?
उसको ऊपर पहुंचा दिया।
नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तू पागल है क्या KRATOS? वो तेरा भाई था, तुझे बचाना चाह रहा था।
अरे काय का भाई, निकल यहाँ से। franklin तुझे लग रहा था कि तूने मुझे बेहोश कर दिया, तू बचेगा नहीं। कहाँ भाग रहा है? रुक रुक, आ रहा हूँ मैं, तुझे छोड़ूंगा नहीं।
अरे गाइस ये क्या, हेल बॉस और KRATOS दोनों आ गए, तो मेरे को भागने भी नहीं दे रहे।
बहुत बहुत तुम दोनों को मैं मिसाइल से उड़ा दूंगा। आया मजा, इधर आ इधर आ हेल बॉस, निकल यहाँ से, तेरे को तो मिसाइल से उड़ाऊंगा।
franklin पीछे देख।
अरे एक मिनट गाइस, ये KRATOS ने पत्थर मार दिया KRATOS के बच्चे। अरे यार इन दोनों ने तो मेरे को बहुत ज्यादा बुरी तरीके से मार रहा है।
गाइस मेरा सूट बहुत ज्यादा डैमेज हो चुका है।
तेरे सूट को तो आज मैं तोड़ दूंगा और उसके बाद तेरे को सूट से निकाल के तेरे को पेलूंगा मैं franklin.
अरे यार गाइस ये KRATOS और हेल बॉस तो पागल हो गए। अरे पटक पटक के मार रहे हो भाई, मेरा सूट टूट जाएगा।
अरे तेरा सूट ही तो तोड़ना है।
अरे यार गाइस तुम फटाफट वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मैं इनसे बच पाऊं। अरे ये गोकू कहाँ चले गए? इन लोगों ने पता नहीं गोकू के साथ क्या करा। अरे यार ये तो भागने भी नहीं दे रहे, मेरा सूट बहुत ज्यादा डैमेज हो चुका है।
इतना हेल बॉस मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। कहाँ गया?
आ रहा हूँ, ले निकल यहाँ से।
अरे यार गाइस ये लोग तो भाई साहब बहुत डेंजरस है।
franklin तेरा एंड आ चुका है, तू तो गया।
अरे यार गाइस, अरे भाई साहब क्या अटैक करा है। अबे KRATOS तो ऐसे कैसे कर सकता है मेरे साथ?
franklin निकल यहाँ से।
अरे यार गाइस ये क्या करा इन लोगों ने, भाई गया मैं।
Few moments later.
Guys Kratos और हेलबॉस ने मुझे इतना मारा कि जो मैंने आयरन मैन का सूट पहन रखा था वो भी टूट गया। गाइस आयरन मैन का सूट टूटने की वजह से तुम मेरे चेस्ट पर देख सकते हो कि मेरे चोट भी लग गई है। वो तो गाइस अच्छी बात यह है कि आयरन मैन का सूट अपने आप को खुद रिपेयर कर लेता है, लेकिन उसके लिए आयरन मैन के सूट के अंदर फुल चार्जिंग होनी चाहिए। तो गाइस इसलिए यहाँ पर मैंने आयरन मैन के सूट के अंदर चार्जिंग लगा दी है। लेकिन गाइस मुझे डर सिर्फ इस बात का है कि आयरन मैन के सूट के अंदर चार्जिंग होने से पहले अगर हेलबॉस और KRATOS यहाँ पर आ गए फिर तो मैं गया, और यहाँ पर तो गोकू भी नहीं जो मुझे बचा लेगा।
franklin पीछे देखो।
एक मिनट गाइस, मेरे को पीछे देखने के लिए बोला। एक मिनट, अबे गोकू तू यहाँ पे कहाँ से आ गया?
franklin जब मैं KRATOS को टोनी के पास लेके जा रहा था तो उसने पता नहीं एकदम से ऐसा अटैक करा कि मैं बेहोश हो गया, और उसके बाद मुझे अब होश आया और अब मैं तुम्हें ढूंढते ढूंढते यहाँ पर आया हूँ।
लेकिन गोकू मुझे अब भी यकीन नहीं आ रहा कि आखिर KRATOS हमारे साथ ऐसा कैसे कर सकता है।
franklin ये सब KRATOS नहीं कर रहा, ये सब कुछ KRATOS से serbian dancing lady करवा रही है।
अरे हाँ गोकू, मैं तो भूल ही गया था कि serbian dancing lady ने KRATOS को अपने वश में कर रखा है। गोकू तुम्हें तो पता है हेलबॉस serbian dancing lady के तीनों चेलों की dead body Serbian dancing lady को दे चुका है। अब serbian dancing lady उनको जिंदा करने वाली है। अब यहाँ पे आयरन मैन के सूट के अंदर चार्जिंग नहीं है और इसके अंदर चार्जिंग होने में कम से कम 3 घंटे लगेंगे, लेकिन हमारे पास इतना टाइम नहीं है तो तुम्हें अकेले ही जाना पड़ेगा। लेकिन हाँ मैं तुम्हारी मदद करने के लिए थोड़ी देर के अंदर आ जाऊंगा।
franklin तुम घबराओ मत, मैं हेलबॉस और KRATOS को छोड़ूंगा नहीं। franklin उस हेलबॉस को इतना मारूंगा कि वो चुपचाप बता देगा कि serbian dancing lady का अड्डा कहाँ है, फिर हम लोग जाके serbian dancing lady के चेलों को जिंदा होने से रोक लेंगे। और franklin बात रही KRATOS की, तो मैं उसको बेहोश करके टोनी के पास लेकर आ जाऊंगा।
तो ठीक है गोकू, तुम फटाफट निकलो और जैसे आयरन मैन के सूट के अंदर चार्जिंग हो जाएगी मैं तुम्हारी मदद करने के लिए आ जाऊंगा।
तो ठीक है franklin, मैं निकल रहा हूँ, तुम अपना ध्यान रखना।
सो गाइस इस मूवी के पार्ट के अंदर बस इतना ही, और अगर तुम्हें नेक्स्ट पार्ट चाहिए इस मूवी का तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हाँ कमेंट में नेक्स्ट पार्ट जरूर लिख देना। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।